जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जब मिल गया उसे खोया नहीं करते। हासिल उन्हें होती है सफलता, जो कि वक्त और हालात पर रोया नहीं करते। Good morning to all of you, मेरा नाम है अदिति और आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel Current Affairs By Ravi पर। फ्रेंड्स, आपके लिए जो है मैं आज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो लेकर आ गई हूँ, जिसमें कि हम अब पिछले नौ माह के इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। टोटल जो है हम 500 क्वेश्चंस का रिवीजन करने वाले हैं। आज की इस वीडियो में एकदम क्विक रिवीजन रहेगा आपके एसएससी और रेलवे एग्जाम्स के लिए। आपने वीडियो के साथ एंड तक बने रहना है। आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल वीडियो है, क्योंकि आपके जो हैं सभी Current Affairs के क्वेश्चंस मैं कवर करवा दूंगी इस मैराथन वीडियो के थ्रू। तो चलिए सेशन को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट एनी फर्दर डिस्कशन और बिना कोई टाइम गवाए हम आज के इंपॉर्टेंट सेशन को देखते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन आपका आपकी स्क्रीन के ऊपर है। 2024 में जो 58 नंबर का ज्ञानपीठ अवार्ड है फ्रेंड्स, ये हाल ही में प्रदान किए गए। इससे जो है 2024 में किसे सम्मानित किया जाएगा? तो ये जो है 2024 में दो जनों को मिला है, गुलजार और जगत गुरु राम भद्राचार्य जी को। ठीक है, ज्ञानपीठ अवार्ड जो है इसको मैं आपको बता दूं इसके बारे में, ज्ञानपीठ अवार्ड होता क्या है। तो ज्ञानपीठ अवार्ड जो है ये भारत में सर्वोच्च साहित्यिक अवार्ड है। और बात करें जिन दो प्रमुख हस्तियों को 2024 का 58 नंबर का ज्ञानपीठ अवार्ड मिला है उनके बारे में, तो फ्रेंड जो जगत गुरु रामभद्राचार्य जी हैं ये यूपी के चित्रकूट के रहने वाले हैं और ये जो है एक प्रख्यात विद्वान है, रचनाकार है, प्रवचनकार हैं और हिंदू धार्मिक गुरु हैं। ठीक है, और वहीं जो गुलजार हैं ये उर्दू दुनिया के एक काफ़ी ज़्यादा माने हुए कवि हैं और इन्हें जो है वर्ष 2002 में उर्दू के लिए साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिल चुका है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, मध्य प्रदेश के कूनो नेशनल पार्क में जो है फ्रेंड्स नामीबिया से लाए गए चार चीतों की मौत हो गई है। ये किस जीवाणु के संक्रमण से हुई है? तो जो कूनो नेशनल पार्क में फ्रेंड्स जो कि आपका है मध्य प्रदेश में, यहाँ से जो है नामीबिया से जो है चीते लाए गए थे और अभी जो है ये रिसेंट में ही चार चीतों की मौत हो गई है। तो वो किस जीवाणु के संक्रमण से हुई है? तो उस जीवाणु का नाम है सेप्टिसीमिया। और जैसे कि आप सभी को पता ही है 17 सितंबर 2022 को नामीबिया से जो है आठ चीतों को कूनो नेशनल पार्क में लाया गया था। इसके बाद जो है फ्रेंड्स 12 चीते 18 फरवरी 2023 को जो है दक्षिण अफ्रीका से लाए गए। ठीक है, नेक्स्ट आपका है फरवरी 2024 में भारत की जो यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस है यानी कि यूपीआई सेवाएं हैं फ्रेंड्स, ये किस देश में शुरू की जाएंगी? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट। तो ये आपकी शुरू की जाएंगी श्रीलंका, मॉरिशस और इंडोनेशिया में। क्वेश्चन में बात आई है यूपीआई की, तो यूपीआई के बारे में आपको पता होना चाहिए कि यूपीआई क्या होता है। तो ये एक ऐसी प्रणाली है जो कि कई बैंक खातों को एक ही मोबाइल एप्लीकेशन द्वारा जो है फ्रेंड्स कई बैंकिंग सुविधाएं प्राप्त करने में उपभोक्ताओं को सक्षम बनाती है। इसके माध्यम से क्या है, फंड ट्रांसफर के, ट्रांसफर के लिए जो है प्राप्तकर्ता के अकाउंट नंबर की जानकारी की आवश्यकता जो है वो नहीं होती। ठीक है, और जो फ्रेंड्स फ्रांस है ये आपका यूपीआई अपनाने वाला पहला देश है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है आज का, अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस जो है ये 2024 में कब मनाया गया? तो ये आपका मनाया गया है 12 फरवरी को। इसी के साथ आपको एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट याद रखना है, जो फ्रेंड्स अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस है ये हर वर्ष जो है ये फरवरी के दूसरे सोमवार को मनाया जाता है। अगर बात करें 2024 के अंतर्राष्ट्रीय मिर्गी दिवस की थीम की, तो वो थी milestones on my epilepsy journey. Next important question, Odisha के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने जो है किस शहर में मां समलेश्वरी मंदिर के आसपास विकास के लिए जो है फ्रेंड्स समलेई परियोजना का उद्घाटन किया? तो ये उद्घाटन करा गया है ओडिशा के सीएम द्वारा संबलपुर में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, फरवरी 2024 में किस देश में उड़ने वाले डायनासोर का जो है वो जीवाश्म मिला? तो ये आपका मिला है स्कॉटलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं तो पंद्रहवें आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2024 का जो फ्रेंड्स एक दिवसीय का खिताब था ये किसने जीता? तो ये आपका जीता है ऑस्ट्रेलिया ने। और पंद्रहवें आईसीसी अंडर 19 विश्व कप 2024 में जो उपविजेता टीम रही वो रही भारत की टीम। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन, फिनलैंड के जो नए ओ सॉरी चेन्नई सुपर किंग्स ने आधिकारिक तौर पर आगामी इंडियन प्रीमियर लीग 2024 सीजन के लिए जो है वो किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया? तो फ्रेंड्स सीएसके ने जो है कैटरीना कैफ को आईपीएल 2024 सीजन के लिए जो है अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त करा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फिनलैंड के जो नए राष्ट्रपति बन गए उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है Alexander Stubb. Next question, Institute of Chartered Accountants of India के जो नए अध्यक्ष बने हैं फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is Ranjit Kumar Agarwal. Ranjit Kumar Agarwal जो हैं ये friends Institute of Chartered Accountants of India के जो है न्यू अध्यक्ष बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव कर लेते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद यानी कि आईसीसी ने जो है जनवरी 2024 महीने के लिए जो प्लेयर ऑफ द मंथ चुना फ्रेंड्स वो किसे चुना? तो पुरुषों की श्रेणी में ये चुने गए हैं प्लेयर ऑफ द मंथ जनवरी महीने के लिए शामर जोसेफ जो कि वेस्ट इंडीज की प्लेयर हैं। और महिलाओं की श्रेणी में जो जनवरी 2024 माह की प्लेयर ऑफ द मंथ चुनी गई उनका नाम है एमी हंटर और ये आयरलैंड की हैं। नेक्स्ट आपका, किस देश में विश्व की पहली हवाई टैक्सी सेवा का शुभारंभ किया गया? राइट आंसर इज दुबई. तो संयुक्त अरब अमीरात के दुबई में जो है फ्रेंड्स विश्व की पहली हवाई टैक्सी सेवा शुभारंभ हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में जो है छत्तीसवां राष्ट्रीय पुस्तक मेला फ्रेंड्स इसका आयोजन किया गया? तो ये आपका करा गया तेलंगाना के हैदराबाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के सबसे उम्रदराज टेस्ट, टेस्ट क्रिकेटर का निधन हो गया, इनका क्या नाम था? तो इनका नाम था दत्ता जीवरा जीराव गायकवाड़ और इनका जो है फ्रेंड्स अभी निधन हो गया है हाल फिलहाल में ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दोस्मोचे महोत्सव जो है फ्रेंड्स ये आपका कहाँ मनाया गया या फिर इसका आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन करा गया था लद्दाख के लेह में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बिहार विधानसभा के जो नए अध्यक्ष बने फ्रेंड्स वो कौन बने? Right answer is Nand Kishore Yadav. Nand Kishore Yadav जो हैं ये बिहार विधानसभा के नए अध्यक्ष नियुक्त हो गए हैं। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 में भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान के रूप में जो है वो किसे चुना गया? तो रोहित शर्मा जो है फ्रेंड्स इन्हें टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 में भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान के रूप में चुना गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो किस देश की राष्ट्रपति ने जो है बाल उत्पीड़न क्षमा घोटाले के चलते अपने पद से जो है इस्तीफा दे दिया? Right answer is Katalin Novak ने, जो कि हंगरी की फ्रेंड्स पहली महिला राष्ट्रपति भी बनी थी अभी कुछ दिन पहले ही। इन्होंने जो है बाल उत्पीड़न क्षमा घोटाले के चलते अपने पद से जो है इस्तीफा दे दिया है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, विश्व रेडियो दिवस 2024 जो है ये आपका कब मनाया गया? तो ये मनाया गया है 13 फरवरी को। और बात करिए विश्व रेडियो दिवस 2024 की थीम की, तो थीम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। थीम थी इसकी फ्रेंड्स रेडियो सूचना देने, मनोरंजन करने और शिक्षित करने वाली एक सदी है। ठीक है, नेक्स्ट आपका है राज्य की जनता को आर्थिक रूप से मदद पहुंचाने के लिए जो है किस राज्य में हर घर राशन योजना की शुरुआत की गई? तो ये आपकी शुरुआत की गई है पंजाब राज्य में। पंजाब की करंट सीएम है भगवंत मान, जो कि आम आदमी पार्टी की से हैं। और फ्रेंड्स इन्होंने जो है हर घर राशन योजना की शुरुआत की है लोगों को आर्थिक रूप से मदद पहुंचाने के लिए। इससे क्या है, लोगों को जो है राशन लेने के लिए लंबी कतारों में नहीं लगना पड़ेगा, उनको जो राशन है उनके घर पे ही उपलब्ध करवाया जाएगा और इससे जो है उनका काफ़ी ज़्यादा समय भी बचेगा और उन्हें आर्थिक रूप से भी मदद मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव कर लेते हैं। तो फरवरी 2024 में जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने संयुक्त अरब अमीरात की किस शहर में पहले हिंदू मंदिर का उद्घाटन किया? तो ये उद्घाटन हुआ है आपका अबू धाबी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2024 में जो है फ्रेंड्स सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड जो है ये किस राज्य की झांकी को दिया गया? Right answer is Odisha. तो ओडिशा राज्य की जो झांकी है ये पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2024 में इन्हें मिला सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड। वहीं फ्रेंड्स अगर हम बात करें मंत्रालय की श्रेणी में जो सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड है वो किसे मिला? तो वो आपका मिला है संस्कृति मंत्रालय को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी 2024 में किस राज्य में जो है चौदहवीं अखिल भारतीय पुलिस कमांडो प्रतियोगिता का आयोजन किया गया? राइट आंसर is Visakhapatnam में, जो कि आंध्र प्रदेश में है फ्रेंड्स। यहाँ पे जनवरी 2024 में चौदहवीं अखिल भारतीय पुलिस कमांडो प्रतियोगिता का जो है आयोजन हुआ था। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आज का, पहली बार जो है 43 इयर्स की उम्र में फ्रेंड्स सबसे उम्र दराज जो एटीपी डबल्स रैंकिंग में विश्व के नंबर वन टेनिस खिलाड़ी बने, उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है रोहन बोपन्ना, जो कि भारत के प्लेयर हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2024 में कुल कितने लोगों को पद्म पुरस्कार दिए जाएंगे? राइट आंसर इज 132। तो वर्ष 2024 में जो है लोगों को टोटल जो है 132 लोगों को पद्म पुरस्कार मिलेंगे। इसमें अगर बात करें पद्म विभूषण कितने हैं तो 5 पद्म विभूषण हैं और इसमें जो है 17 पद्म भूषण और 110 जो है वो पद्म श्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस जो 2024 था फ्रेंड्स, इसकी जो थीम थी वो क्या थी, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस की थीम थी विकसित भारत, भारत लोकतंत्र की मातृका। नेक्स्ट है 26 जनवरी 2024 को गणतंत्र दिवस की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? तो ये हमने मनाई है पचहत्तरवीं वर्षगांठ। नेक्स्ट, टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट 2024 का जो टाइटल है फ्रेंड्स, ये आपका किसने जीता? तो ये जीता है चीन की प्लेयर जिनका नाम है वेई यी। इन्होंने जो है टाटा स्टील शतरंज टूर्नामेंट 2024 का टाइटल अपने नाम किया है। कजाकिस्तान के जो नए प्रधानमंत्री बन गए हैं फ्रेंड्स, उनका नाम है ओल्जस बेक्टेनोव। नेक्स्ट है आपका सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम का जो नया नाम है वो क्या हो गया? तो सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन स्टेडियम का नया नाम हो गया है निरंजन शाह स्टेडियम और ये आपका है गुजरात राज्य में। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, लगातार छठी बार बजट जो है फ्रेंड्स वो पेश करने वाली दूसरी वित्त मंत्री कौन बन गई? तो वो है आपकी निर्मला सीतारमन जी। ठीक है, और इन्होंने जो है 5 वार्षिक बजट पेश किए हैं और इसी के साथ इन्होंने 2024 में जो है अंतरिम बजट पेश किया। ये छठी बार बजट पेश करने वाली दूसरी वित्त मंत्री बनी है। नेक्स्ट देखिए, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई द्वारा आयोजित समारोह में जो है friends colonel C K Naidu life time achievement award जो है ये 2024 का इससे किसे सम्मानित किया गया? तो इसे सम्मानित करा गया फारूक इंजीनियर को, रवि शास्त्री को। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैश्विक आर्थिक संभावना रिपोर्ट फ्रेंड्स ये जो है ये किसने जारी की? राइट आंसर इज विश्व बैंक। तो विश्व बैंक द्वारा रिपोर्ट जारी करी गई थी जिसका नाम था global economic outlook report. Next आपका क्वेश्चन है, स्पेसएक्स के ए एक्स थ्री मिशन में जो है अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन जाने वाले पहले तुर्की अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष यात्री जो है फ्रेंड्स वो कौन बने? Right answer is Alper Gezeravci. Next question, 2024 में जो है कितने लोगों को पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया? राइट आंसर इज 5। 2024 में जो है फ्रेंड्स कुल 5 लोगों को पद्म विभूषण मिला। उनके नाम मैं आपको बता देती हूँ। तो सुश्री वैजयंती माला बाली को मिला, श्री कोनिडेला चिरंजीवी, श्री एम वेंकैया नायडू जी को, श्री बिंदेश्वर पाठक जी को मरणोपरांत मिला और मिला सुश्री पद्मा सुब्रमण्यम जी को। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, ओला के सीईओ भाविक, भाविश अग्रवाल जो है फ्रेंड्स का एआई स्टार्टअप देश का पहला एआई यूनिकॉर्न बना है, इसका नाम क्या है? इसका नाम है क्रुट्रिम। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने इजराइल और फिलिस्तीनी संगठन हमास के बीच जंग में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए जो है वो किस ऑपरेशन को शुरू किया? तो भारत ने जो है फ्रेंड्स ऑपरेशन अजय को शुरू करा था। जो भारतीय फंसे हुए थे इसराइल और फिलिस्तीन संगठन हमास के बीच जंग में, उनको भारत वापस लाने के लिए इस ऑपरेशन को जो है शुरू किया गया और नाम क्या है इस ऑपरेशन का? ऑपरेशन अजय। नेक्स्ट is, किस राज्य ने जो है गंगा डॉल्फिन को राज्य जलीय जीव घोषित किया? तो ये है आपका उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश ने जो है गंगा डॉल्फिन को अपना राज्य जलीय जीव घोषित कर दिया है। फ्रेंड, यूपी के जो करंट में सीएम है उनका नाम है योगी आदित्यनाथ जी। बात करें यूपी के गवर्नर की तो उनका नाम है आनंदीबेन पटेल। और जो यूपी के सीएम है ये बीजेपी पार्टी के हैं। और यूपी की जो कैपिटल है वो है लखनऊ। अगर बात करें यूपी के फ्रेंड्स राजकीय फूल की तो वो है पलाश का फूल और यूपी का राजकीय जो फल है वो है आपका आम, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, इसरो भारत का दूसरा अंतरिक्ष केंद्र जो है ये कहाँ स्थापित किया जाएगा? राइट आंसर is Kulasekarapattinam, जो कि तमिलनाडु में है, यहाँ जो है इसरो भारत का दूसरा अंतरिक्ष केंद्र स्थापित करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय सेना ने सूबेदार के पद पर पदोन्नत होने वाली जो पहली महिला बनी फ्रेंड्स वो कौन बनी? तो प्रीति रजक जो है ये भारतीय सेना में सूबेदार के पद पर जो है फ्रेंड्स नियुक्त होने वाली पहली महिला बन गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने पहला F I H hockey five S महिला विश्व कप 2024 का खिताब जीता? तो ये आपका है नीदरलैंड। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, वर्ष 2023 में भारत में बाघों की मृत्यु के मामले में जो है कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा? Right answer is Maharashtra. Maharashtra जो है ये 2023 में बाघों की मृत्यु के मामले में जो है फ्रेंड्स शीर्ष राज्य पर रहा। महाराष्ट्र में जो है कुल 52 बाघों की जो है वो मृत्यु हुई। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी कि सीआईएसएफ की जो पहली महिला प्रमुख बनी उनका क्या नाम है? तो इनका नाम है नीना सिंह और ये जो है ये सीआईएसएफ की पहली महिला प्रमुख बन गई हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, कंटेंट और मेरी मेहनत पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जो है टाइम लगता है, काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है एक वीडियो रिकॉर्ड करने में, उसका कंटेंट रेडी करने में। और अगर आप लाइक और शेयर नहीं करोगे तो हम मोटिवेट नहीं रह पाते हैं नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए, ठीक है। और कमेंट सेक्शन में आपने जो है मुझे फीडबैक भी अपना ज़रूर देना है कि वीडियो आपको कैसा लगा, और अगर आप हमें कुछ सजेशन देना चाहते हो वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो आपको जिस भी टॉपिक पे चाहिए ये भी आप हमें बता सकते हैं कमेंट सेक्शन में, ठीक है। और आपने वीडियो को जो है लाइक और शेयर ज़रूर करना है। और अगर आप न्यू स्टूडेंट हैं, पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं हमारे चैनल पे, तो आपने चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लेना है न्यू न्यू वीडियो की इन्फॉर्मेशन के लिए।
नेक्स्ट आपका जनवरी 2024 में विश्व का जो दूसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक देश बना वो कौन सा बना? तो फ्रेंड्स स्टील उत्पादक देश जो बना है विश्व का दूसरा सबसे बड़ा 2024 में वो बना है भारत। बात करें शीर्ष तीन देशों की तो नंबर वन पे है चीन, नंबर सेकंड पे है हमारा भारत और नंबर तीन पे है जापान। नेक्स्ट है आपका फिडे विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप 2023 का टाइटल किसने जीता? तो इनका नाम है मैग्नस कार्लसन। इन्होंने जो है फिडे विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप 2023 का टाइटल जीता। ये जो है ये नॉर्वे के हैं। फ्रेंड्स बात करें फिडे विश्व रैपिड शतरंज चैंपियनशिप 2023 के आयोजन स्थल की तो इसका जो आयोजन है ये उज्बेकिस्तान के समरकंद में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, भारत तिब्बत सीमा पुलिस यानी कि आईटीबीपी का जो नए महानिदेशक बने फ्रेंड्स वो कौन बने? Right answer is Rahul Rasgotra. Rahul Rasgotra जो है ये आईटीबीपी के नए महानिदेशक बन गए हैं। नेक्स्ट किस शहर में बारहवें दिव्य कला मेला 2023 का उद्घाटन किया गया? तो ये जो है फ्रेंड्स ये करा गया उद्घाटन गुजरात के सूरत शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस 2023 कब मनाया गया? राइट आंसर is 11 अक्टूबर। 11 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया गया 2023 का। और 2023 के अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस की थीम थी invest in girl right, our leadership our wellbeing. Next है जनवरी 2024 में अर्जुन पुरस्कार जीतने वाली जो दुनिया की पहली बिना हाथ वाली महिला तीरंदाज बनी उनका क्या नाम है? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट। तो शीतल देवी जो है फ्रेंड्स ये 2024 में अर्जुन अवार्ड जीतने वाली दुनिया की पहली बिना हाथ वाली महिला तीरंदाज बनी है। इसी के साथ नेक्स्ट है स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 में एक लाख से अधिक आबादी की कैटेगरी में जो सबसे स्वच्छ शहर का पुरस्कार है वो किसे मिला? तो ये मिला है इंदौर और सूरत को। नेक्स्ट क्वेश्चन, मरणोपरांत तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? तो फ्रेंड्स ये है सविता कसवाल जो कि उत्तराखंड राज्य की थी। इन्हें मरणोपरांत जो है तेंजिंग नोर्गे राष्ट्रीय साहसिक पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। Next is Henley and Partners के द्वारा जारी सबसे शक्तिशाली पासपोर्ट की सूची में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो भारत रहा अस्सी अस्सीवें स्थान पर। नेक्स्ट, किस राज्य ने देश की पहली 100% इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी सेवा यानी कि जिसका नाम है वायु, इसी की शुरुआत करी? तो ये शुरुआत करी है फ्रेंड्स असम राज्य ने और ये जो है देश की पहली 100% इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी सेवा है। नाम क्या है? वायु। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, जनवरी 2024 में प्रतिष्ठित स्काई ट्रैक्स पुरस्कारों में किस देश के चांगी हवाई अड्डे को जो है 2023 के लिए विश्व के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे का खिताब मिला है? तो फ्रेंड्स ये है आपका सिंगापुर का। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा देश है जो कि जुलाई 2024 में पहली बार यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति की मेजबानी करेगा? Right answer is Bharat. तो हमारा प्यारा भारत जो है फ्रेंड्स ये जुलाई 2024 में पहली बार यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति की मेजबानी करने वाला है। नेक्स्ट, रक्षा मंत्रालय के नए महानिदेशक जो हैं फ्रेंड्स वो कौन बन गए? तो वो आपके बन गए हैं समीर कुमार सिन्हा।
नेक्स्ट है भारत की पहली स्वच्छ खाद्य स्ट्रीट जिसका नाम क्या है? प्रसादम। इसका जो अनावरण है ये किस राज्य में किया गया? तो प्रसादम का अनावरण जो है ये आपका हुआ है मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में और ये जो है ये भारत की पहली स्वच्छ खाद्य स्ट्रीट है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, किस राज्य की कच्ची खरे खजूर को जो है जीआई टैग मिला? राइट आंसर is Gujarat की। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस कंपनी के द्वारा कृष्णा गोदावरी बेसिन में पहली बार तेल का उत्पादन शुरू किया गया? तो ये आपकी है फ्रेंड्स ओएनजीसी, जिसे कि तेल और प्राकृतिक गैस निगम के नाम से हम जानते हैं। नेक्स्ट है आपका 8 जनवरी 2024 को अमेरिका के एक private company United Launch Alliance ने जो है पहला अमेरिकी निजी चंद्र लैंडर 51 वर्षों के बाद लॉन्च किया। इसका क्या नाम है? इसका नाम है पेरेग्रीन वन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने लोकसभा सांसदों को जो है संसद रत्न पुरस्कार 2024 प्रदान किए गए? तो फ्रेंड्स कुल जो है पाँच लोकसभा सांसदों को संसद रत्न पुरस्कार 2024 प्रदान किए गए हैं। जनवरी 2024 में रेलवे बोर्ड के जो सचिव का पदभार है ये आपका संभाला है अरुणा नायर ने। किसने? अरुणा नायर ने। Next eighty first Golden Globe Awards जो थे फ्रेंड्स 2024 के, इसमें जो सर्वश्रेष्ठ पिक्चर ड्रामा का पुरस्कार है वो किस मूवी ने जीता? तो ये है आपकी ओपेनहाइमर मूवी। इसने जो है गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स 2024 में जो है फ्रेंड्स सर्वश्रेष्ठ पिक्चर ड्रामा मूवी का अवार्ड जीता है। नेक्स्ट है हमारा, किस राज्य के कोरापुट कालाजी चावल को जो है जीआई टैग मिला? तो फ्रेंड्स ये है आपका ओडिशा राज्य का चावल, नाम क्या है? कोरापुट कालाजी चावल। और जीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग। नेक्स्ट, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने तीर्थ स्थलों पर स्वच्छता बनाए रखने के लिए किस अभियान की शुरुआत की? तो ये है स्वच्छ मंदिर अभियान। इसकी शुरुआत की गई है पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा तीर्थ स्थलों पर स्वच्छता बनाए रखने के लिए। नाम क्या है अभियान का? स्वच्छ मंदिर अभियान। फ्रेंड्स ये क्वेश्चन है इस वीडियो में वो एकदम मैंने अच्छे लेवल के क्वेश्चंस इंक्लूड करे हैं पूरे Last 9 मंथ्स के, ठीक है। और आपको जो है ये वीडियो कंप्लीट देखनी है। अगर आपका कोई भी अभी एग्जाम आने वाला है गवर्नमेंट, उससे पहले आपको ये वीडियो ज़रूर देख के जाना है। वन लाइनर की फॉर्मेट में क्वेश्चंस रखे गए हैं क्योंकि ये आपका क्विक रिवीजन है Last 9 मंथ्स का, ठीक है। नेक्स्ट है आपका बांग्लादेश की जो पांचवी बार प्रधानमंत्री बनी उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है शेख हसीना। ये जो है ये बांग्लादेश की पांचवी बार प्रधानमंत्री बन गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय ओलंपिक संघ यानी कि आईओसी के जो सीईओ बने उनका क्या नाम है? Right answer is Raghuram Iyer. Raghuram Iyer जो हैं ये भारतीय ओलंपिक संघ के नए सीईओ बन गए हैं। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आज के इंपॉर्टेंट सेशन का, फोर स्टार ऑफ डेस्टिनी नामक पुस्तक किस भारतीय सेवा प्रमुख जनरल की आत्मकथा है? तो ये जो है फ्रेंड्स एम एम नरवणे जी की जो है आत्मकथा है, नाम क्या है? Four star of destiny.
नेक्स्ट है, भारत के सबसे बुजुर्ग स्लोथ भालू का निधन हो गया है। इस भालू का क्या नाम था? तो इसका नाम था बबलू। नेक्स्ट इज महाराष्ट्र की जो पहली महिला पुलिस महानिदेशक यानी कि डीजीपी बन गई friends, director general of police, ये आपकी बन गई है रश्मि शुक्ला, ठीक है। नेक्स्ट है एशियाई विकास बैंक यानी कि एडीबी के जो कार्यकारी निदेशक हैं वो कौन बने? Right answer is Vikassheel. Next question, जनवरी 2024 में जो फ्रेंड्स भारत का पहला सूर्य मिशन है ये सफलतापूर्वक कक्षा में स्थापित हुआ, इस मिशन का क्या नाम है? इसका नाम है आदित्य एल वन मिशन और ये जो है ये जनवरी 2024 में भारत का पहला सूर्य मिशन था जो कि सफलतापूर्वक कक्षा में स्थापित हुआ। नेक्स्ट है आपका, किस राज्य के आदिवासी लोगों द्वारा लाल बुनकर चींटियों से बनाई गई सिमलीपाल काई चटनी जो है फ्रेंड्स इसे भौगोलिक संकेतक यानी कि जीआई टैग मिला, तो ये आपकी है ओडिशा की। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दुनिया भर में पक्षियों की रक्षा और संरक्षण के लिए राष्ट्रीय पक्षी दिवस 2024 जो है ये आपका कब मनाया गया? राइट आंसर इज 5 जनवरी को मनाया गया राष्ट्रीय पक्षी दिवस 2024। और इसकी जो थीम थी फ्रेंड्स 2024 की काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो थी लड़ाई का अधिकार यानी कि राइट टू फाइट। नेक्स्ट है जनवरी 2024 में किस राज्य में चंदुबी महोत्सव जो है इसका आयोजन हुआ? तो चंदुबी महोत्सव आपका मनाया गया असम में जनवरी 2024 में। नेक्स्ट is the Babri Masjid Ram Mandir dilemma जो है फ्रेंड्स इस बुक को किसने लिखा है? तो ये लिखा है माधव गोडबोले ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, बुक का नाम आपने याद रखना है और राइटर का नाम याद रखना है। नेक्स्ट है जल प्रबंधन में उत्कृष्टता के लिए जो है सीआईआई राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 किसने जीता? Right answer is Hero MotoCorp ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं, तो किस देश ने हिम तेंदुए यानी कि स्नो लेपर्ड जो होता है फ्रेंड्स इसे अपना राष्ट्रीय प्रतीक घोषित कर दिया? तो किर्गिस्तान ने जो है हिम तेंदुए को अपना राष्ट्रीय प्रतीक घोषित किया है। नेक्स्ट संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूएन में भारत के स्थायी प्रतिनिधि जो है वो कौन बने? तो उनका नाम है अरिंदम बागची और ये जो है यूएन में भारत के स्थायी प्रतिनिधि बन गए हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जनवरी 2024 में नौसेना स्टाफ के उप प्रमुख का पदभार जो है फ्रेंड्स की किसने संभाला? तो ये संभाला है दिनेश के त्रिपाठी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में पुलिस महानिदेशकों और महानिरीक्षकों का जो है फिफ्टी एट्थ अखिल भारतीय सम्मेलन जनवरी 2024 में आयोजित हुआ? तो जी आपका आयोजित हुआ फ्रेंड्स राजस्थान के जयपुर शहर में, जिसे कि पिंक सिटी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है फरवरी 2024 में संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी अबू धाबी में पहले हिंदू मंदिर का उद्घाटन किसके द्वारा किया जाएगा? तो फ्रेंड्स हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी ने जो है पहले हिंदू मंदिर का उद्घाटन कर दिया है संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी अबू धाबी में फरवरी 2024 में। नेक्स्ट है फाल्कन 9 रॉकेट जो है फ्रेंड्स ये इससे लॉन्च होने वाला भारत का जो पहला उपग्रह है उसका क्या नाम है? उसका नाम है जी सेट ट्वेंटी।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किस राज्य में 108 स्थानों पर एक साथ सबसे अधिक लोगों द्वारा सूर्य नमस्कार करने का जो है वो गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया? तो ये बना है गुजरात में। नेक्स्ट, जनवरी 2024 में चाड के जो नए प्रधानमंत्री यानी कि प्राइम मिनिस्टर बन गए उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है सुक्सेस मसरा और ये जो है चाड के न्यू पीएम बन गए हैं। नेक्स्ट है कौन सा केंद्र शासित प्रदेश जो है वो जनवरी 2024 में पीएम विश्वकर्मा योजना को शुरू करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बन गया है? तो वो है आपका जम्मू कश्मीर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य के नए राष्ट्रपति कौन बने? तो इनका नाम है फेलिक्स त्शिसेकेदी और ये जो है कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य के न्यू प्रेसिडेंट बन गए हैं। इसी के साथ आज का नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा 2024 में ब्रिक्स की अध्यक्षता करेगा, कौन सा देश? तो वो है आपका रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस राज्य की हाटी समुदाय को जो है फ्रेंड्स अनुसूचित जनजाति का दर्जा मिला है? तो ये आपकी है हिमाचल प्रदेश की जनजाति समुदाय था ये हाटी समुदाय जिसे कि अनुसूचित जनजाति का दर्जा मिला है। केंद्र सरकार ने जो है सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो इनका नाम है डॉक्टर अरिंदम पनगड़िया। इन्हें जो है सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त करा गया केंद्र सरकार द्वारा। वहीं अगर हम बात करें हमारे पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष की तो उनका नाम है एन के सिंह। ठीक है, ये पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष थे और सोलहवें बन गए हैं डॉक्टर अरिंदम पनगड़िया। नेक्स्ट है जो चीन के रक्षा मंत्री बने हैं नए, उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है डोंग जून। ये जो है ये चीन के न्यू रक्षा मंत्री बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के किस शहर में राज्य का पहला स्नेक पार्क जो है ये खुलेगा? तो ये आपका खुलेगा फ्रेंड्स कोटा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस 2024 जो है ये कब मनाया गया? राइट आंसर is 26 जनवरी। 26 जनवरी को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय सीमा शुल्क दिवस 2024। और इसकी थीम क्या थी? थीम थी customs engaging traditional and new partners with purpose. Next important question है किस देश में जो है ग्यारहवीं एशियन शॉटगन चैंपियनशिप 2024 का आयोजन किया गया? तो फ्रेंड्स ये करा गया कुवैत सिटी में और इसमें जो टॉप तीन कंट्रीज रही वो रही चीन, चीनी ताइपे और भारत। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है गणतंत्र दिवस 2024 वर्ष समारोह में कितने व्यक्तियों को जो है वीरता के लिए राष्ट्रीय पदक से सम्मानित किया गया? राइट आंसर इज दो लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद द्वारा 2023 के लिए जो है सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी जो है फ्रेंड्स इससे किस खिलाड़ी को सम्मानित किया गया है? तो इनका नाम है पैट कमिंस। इन्हें जो है आईसीसी द्वारा 2023 के लिए सर गारफील्ड सोबर्स ट्रॉफी से सम्मानित किया गया है और ये जो है ये ऑस्ट्रेलिया के हैं। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, इंटरनेशनल वुशु फेडरेशन जो है इसके द्वारा किस खिलाड़ी को वर्ष 2023 की सर्वश्रेष्ठ महिला वुशु खिलाड़ी का खिताब मिला? तो इनका नाम है नाओरेम रोशिबिना देवी जो कि मणिपुर की हैं। इन्हें मिला है सर्वश्रेष्ठ महिला वुशु खिलाड़ी का टाइटल 2023 का। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, जनवरी 2024 में फ्लोरिडा में आयोजित मिस अमेरिका ब्यूटी पेजेंट 2024 का जो खिताब है फ्रेंड्स, ये किस एयरफोर्स पायलट ने जीता? तो ये जीता है मेडिसन मार्श ने। नेक्स्ट है जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल जिनका नाम है मनोज सिन्हा। इन्होंने जो है उत्तरी कश्मीर के बारामूला में जनरल विपिन रावत स्टेडियम का उद्घाटन किया। इसका पूरा नाम क्या है? तो इसका नाम है बारामूला स्टेडियम। और जो जनरल विपिन रावत जी से ये हमारे देश के पहले सीडीएस थे जिनका कि हेलीकॉप्टर क्रैश में फ्रेंड्स निधन हो गया था। नेक्स्ट है किस राज्य में देश का पहला शोध आधारित आईआईटी सैटेलाइट कैंपस स्थापित किया जाएगा? Right answer is Ujjain, Madhya Pradesh में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की किस पूर्व उपराष्ट्रपति को पद्म विभूषण पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया? Right answer is Shri Venkaiah Naidu. इन्हें जो है फ्रेंड्स पद्म विभूषण अवार्ड 2024 से सम्मानित किया गया है और ये भारत के जो है पूर्व उपराष्ट्रपति रह चुके हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, सुप्रीम कोर्ट की जो पहली महिला जज कौन बनी है जिन्हें कि मरणोपरांत पद्म भूषण 2024 से सम्मानित किया गया? तो फ्रेंड्स इनका नाम है फातिमा बीबी और ये जो है सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज थी और पहली जो है ये थी पहली मुस्लिम महिला जज भी, ठीक है, और इन्हें पद्म भूषण मिला है 2024 का मरणोपरांत। नेक्स्ट है किस भारतीय क्रिकेटर को जो है वर्ष 2022-23 के लिए पुरुष वर्ग में सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर का पोली उमरीगर पुरस्कार प्रदान किया गया? तो इनका नाम है शुभमन गिल। इन्हें जो है वर्ष 2022-23 के लिए पुरुष वर्ग में जो है फ्रेंड्स सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर का पोली उमरीगर अवार्ड जो है ये मिला है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मुताबिक जनवरी 2024 में हांगकांग को जो है पीछे छोड़कर पहली बार विश्व का जो चौथा सबसे बड़ा शेयर बाजार बना फ्रेंड्स वो कौन सा देश बना? वो बना है भारत। अगर बात करें टॉप तीन शेयर बाजार की तो वो नंबर वन पे है अमेरिका, सेकंड पे है आपका चीन और नंबर थ्री पे है जापान। इंडिया की रैंकिंग भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इंडिया जो है इसमें रहा जो है कौन से स्थान पर? चौथे स्थान पर। नेक्स्ट है आपका भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के इलेक्ट्रॉनिक टोल संग्रह प्रणाली की दक्षता बढ़ाने तथा टोल प्लाजा पर निर्बाध आवाजाही की सुविधा प्रदान करने के लिए जो है किस पहल का शुभारंभ किया गया? तो इस पहल का नाम है एक वाहन एक फास्टैग। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2024 में कितने लोगों को देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया? तो फ्रेंड्स 2024 में जो है भारत रत्न मिला है कुल पाँच लोगों को, ठीक है। अगर आपको इसकी डिटेल में वीडियो चाहिए तो वो चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है, आप चेकआउट कर सकते हैं। इसी वीडियो के जो है एंड में स्क्रीन के ऊपर मैं वो वीडियो आपको प्रोवाइड करवा दूंगी, आप वहां से इजीली उसे देख सकते हैं। और देखिए पांच जनों के नाम मैं आपको बता देती हूँ जिन्हें 2024 में जो है भारत रत्न मिला। तो फ्रेंड्स पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह जो है इन्हें मरणोपरांत भारत रत्न मिला। पूर्व प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव जी को मरणोपरांत, वैज्ञानिक एम एस स्वामीनाथन जी को जिन्हें कि भारत में हरित क्रांति के जनक के रूप में जाना जाता है, इन्हें भी मरणोपरांत दिया गया। और जो कर्पूरी ठाकुर हैं फ्रेंड्स, इन्हें भी मिला मरणोपरांत और ये बिहार राज्य के भी मुख्यमंत्री रह चुके हैं। वहीं लाल कृष्ण आडवाणी जो कि सातवें उप प्रधानमंत्री थे हमारे, इन्हें भी दिया गया भारत रत्न 2024 का। नेक्स्ट आपका विश्व बैंक के द्वारा जारी लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 में जो भारत की रैंक है फ्रेंड्स वो क्या रही? तो भारत इसमें रहा अठतीसवें स्थान पर, जारी से करा गया था विश्व बैंक के द्वारा, ठीक है। लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स 2023 था जो, इसकी जारीकर्ता कौन है? World bank. नेक्स्ट क्वेश्चन आज का, लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2024 से जो है किसे सम्मानित किया गया? राइट आंसर इज संगीतकार प्यारे लाल शर्मा जो है फ्रेंड्स, इन्हें लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है विश्व दलहन दिवस 2024 कब मनाया गया? तो विश्व दलहन दिवस मनाया गया है 10 फरवरी को। थीम थी विश्व दलहन दिवस 2024 की दालें पौष्टिक मिट्टी और लोग, ठीक है। इंग्लिश में बात करें तो pulses nourishing soils and people, ये थीम था विश्व दलहन दिवस 2024 का। नेक्स्ट है विश्व सरकार शिखर सम्मेलन 2024 में जो है फ्रेंड्स किन देशों को सम्मानित अतिथि के रूप में नामित किया गया? तो इसमें जो है भारत, तुर्की, कतर जो है इन्हें जो है सम्मानित अतिथि के रूप में नामित किया गया विश्व सरकार शिखर सम्मेलन 2024 में। और इस शिखर सम्मेलन का जो विषय था वो था भविष्य की सरकारों को आकार देना, यानी कि shaping the governments of the future. Next question, कन्या के जन्म पर एक लाख का बचत बॉन्ड देने के उद्देश्य से किस राज्य सरकार द्वारा जो है लाडो प्रोत्साहन योजना शुरू की गई? तो ये शुरू करने की घोषणा की है आपकी राजस्थान राज्य ने। नेक्स्ट डब्ल्यू एच ओ की ग्लोबल कैंसर बर्डन रिपोर्ट के अनुसार जो है वर्ष 2022 में फ्रेंड्स किस कैंसर के सर्वाधिक मामले दर्ज हुए? तो ये है फेफड़े और फेफड़े का कैंसर जिसके जो है सर्वाधिक मामले दर्ज हुए हैं वर्ष 2022 में, और ये जो है डब्ल्यू एच ओ के ग्लोबल कैंसर बर्डन रिपोर्ट के अनुसार है। टाटा डिजिटल के जो नए सीईओ और एमडी बन गए हैं उनका नाम है नवीन ताहिलियानी। क्या नाम है? नवीन ताहिलियानी। ये जो है टाटा डिजिटल के न्यू एमडी और सीईओ नियुक्त हो गए हैं। नेक्स्ट आपका किस फाउंडेशन ने उत्तर प्रदेश के नोएडा एयरपोर्ट के पास जो है आदियोगी शिव की 242 फीट ऊंची प्रतिमा बनाने की घोषणा करी? तो ये है ईशा फाउंडेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, सीमा सड़क संगठन यानी कि बीआरओ ने किस अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर जो है बाड़ लगाने की परियोजना प्रारंभ करी? Right answer is Bharat Myanmar सीमा पर। एलआईसी म्यूचुअल फंड जो है फ्रेंड्स इसके जो नए प्रबंध निदेशक और सीईओ बन गए वो कौन बन गए? Right answer is Ravi Kumar Jha. Ravi Kumar Jha जो है ये एलआईसी म्यूचुअल फंड के जो है न्यू प्रबंध निदेशक और सीईओ अपॉइंट हो गए हैं। नेक्स्ट आपका भुवनेश्वर के बारामुंडा अंतर्राज्य बस टर्मिनल का जो नाम है फ्रेंड्स ये किन के नाम पर रखा जाएगा? Right answer is B R Ambedkar ji के नाम पर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इजराइल के वैज्ञानिकों ने जो है साइप्रस के पास जल के नीचे की एक नई घाटी का पता लगाया है, इसे क्या नाम दिया गया? Right answer is Eratosthenes. Next question, फरवरी 2024 में किस देश के राष्ट्रपति हेज गिंगोब का कैंसर की वजह से जो है फ्रेंड्स 82 वर्ष की आयु में निधन हो गया? तो ये है नामीबिया के राष्ट्रपति और नाम था इनका हेज गिंगोब और इनका जो है फरवरी 2024 में फ्रेंड्स कैंसर की वजह से निधन हो गया है। कितने वर्ष में? 82 वर्ष की आयु में। प्रसिद्ध गणित शिक्षक और सुपर थर्टी के संस्थापक आनंद कुमार को किस देश से गोल्डन वीजा प्राप्त हुआ? राइट आंसर इज संयुक्त अरब अमीरात से। नेक्स्ट है आपका रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने जो है आईएनएस संधायक को कहां से कमीशन किया? Right answer is Andhra Pradesh के विशाखापट्टनम से। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, फरवरी 2024 में फ्रेंड्स चीन ने शक्तिशाली जिलोंग तीन जहां स्टार ड्रैगन थ्री रॉकेट से कितने उपग्रहों को लॉन्च किया? तो इन्होंने जो है नौ उपग्रहों को लॉन्च करा है। नेक्स्ट है आपका बर्फ पर सो रहे ध्रुवीय भालू की तस्वीर के लिए wild life photographer of the year people's choice award 2023 का जो टाइटल है ये किसने जीता? राइट आंसर इज नीमा सरीखानी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आज के सेशन का, फरवरी 2024 में फ्रेंड्स नई दिल्ली में जो है सांस्कृतिक समारोह विविधता का अमृत महोत्सव जो है इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया था? तो इसका उद्घाटन करा गया था हमारे देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा। नेक्स्ट आपका किस देश ने दक्षिण एशिया की पहली पेशेवर महिला हैंडबॉल लीग का अनावरण किया? राइट आंसर इज फ्रेंड्स भारत के नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का, किस राज्य ने आपदा चेतावनी डिवाइस जो है फ्रेंड्स जिसका नाम है नीतीश, इसे लॉन्च किया है? तो नीतीश लॉन्च करा गया बिहार द्वारा। अगर बात करें नीतीश की फुल फॉर्म की तो नीतीश की फुल फॉर्म है novel initiative technological intervention for safety of human lives. Next है अल सल्वाडोर के जो न्यू राष्ट्रपति बन गए उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है नायब बुकेले। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के जो नए सचिव बन गए फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है संजय जाजू। ये जो है ये सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के न्यू सचिव अपॉइंट हो गए हैं। नेक्स्ट आपका सुरक्षित इंटरनेट दिवस जो है ये 2024 कब मनाया गया? तो सुरक्षित इंटरनेट दिवस मनाया गया है छह फरवरी को और इसका जो विषय था फ्रेंड्स 2024 का यानी कि थीम था वो था प्रेरणादायक परिवर्तन एक साथ बेहतर इंटरनेट के लिए, यानी कि inspiring change together for a better internet. Next आपका दिव्यांग कारीगरों और उद्यमियों की प्रतिभा और कौशल का जश्न मनाने के लिए जो है किस राज्य में दिव्य कला मेला 2024 का उद्घाटन किया गया? तो ये उद्घाटन हुआ फ्रेंड्स आपका त्रिपुरा के अगरतला में। नाम क्या है? दिव्य कला मेला 2024। इसमें क्या होगा? दिव्यांग कारीगरों और उद्यमियों की जो प्रतिभा है और कौशल है फ्रेंड्स उसका जश्न मनाया जाएगा। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, तेलंगाना फुटबॉल एसोसिएशन किस शहर में जो है फीफा विश्व कप 2026 क्वालिफायर की मेजबानी करेगा? तो ये करेगा तेलंगाना फुटबॉल एसोसिएशन हैदराबाद शहर में।
नेक्स्ट आपका उत्तरी आयरलैंड ने पहली बार जो है किस आयरिश राष्ट्रवादी को प्रथम मंत्री नियुक्त किया? तो इनका नाम है मिशेल ओ नील। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय सेना के जो नए उप प्रमुख बन गए फ्रेंड्स, उनका क्या नाम है? उनका नाम है उपेंद्र द्विवेदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के जो नए स्वास्थ्य सचिव बन गए उनका क्या नाम है? राइट आंसर is Apoorva Chandra जो है फ्रेंड्स, ये जो है भारत के न्यू स्वास्थ्य सचिव बन गए हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, उत्तराखंड की जो पहली महिला मुख्य सचिव है फ्रेंड्स वो कौन बनी है? तो इनका नाम है राधा रतूड़ी। ये जो है ये उत्तराखंड की पहली महिला मुख्य सचिव बन गई हैं। इसी के साथ आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, यमन के जो न्यू प्रधानमंत्री बन गए फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is Ahmed Awad bin Mubarak जो है ये यमन के न्यू प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो श्रीलंका ने जो है फ्रेंड्स अपना सेवेंटी सिक्स्थ नंबर का स्वतंत्रता दिवस मनाया है, तो ये कब मनाया है ये क्वेश्चन में पूछा गया है। तो चार फरवरी को जो है श्रीलंका ने अपना सेवेंटी सिक्स नंबर का स्वतंत्रता दिवस मनाया, जो कि था किस थीम पर आधारित? Let's build a new country theme पर आधारित था। इसी के साथ आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, टॉमटॉम ट्रैफिक इंडेक्स रैंकिंग 2023 के अनुसार जो है दुनिया का सबसे ज़्यादा ट्रैफिक जाम वाला शहर कौन सा बना? तो वो बना है आपका लंदन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरवरी 2024 में भारत ऊर्जा सप्ताह के दूसरे संस्करण का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो ये किया गया हमारे देश के पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। कर्नाटक हाई कोर्ट के जो नए मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं फ्रेंड्स उनका नाम है पीएस दिनेश कुमार। क्या बन गए हैं ये? कर्नाटक हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट है आपका विश्व कैंसर दिवस 2024 में कब मनाया गया? तो ये मनाया गया हमारा चार फरवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरवरी 2024 में किस राज्य में राष्ट्रमंडल देशों के महान्यायवादियों और सॉलिसिटर जनरल का जो सम्मेलन है फ्रेंड्स इसका आयोजन हुआ था? तो ये आयोजन हुआ था आपका नई दिल्ली में। किस थीम पर आधारित था ये सम्मेलन? तो इसकी थीम थी cross border challenges in justice delivery. Next है आपका क्वेश्चन, चौथा अंतर्राष्ट्रीय मानव बंधुत्व दिवस 2024 जो है ये कब मनाया गया? राइट आंसर इज चार फरवरी को। Next question, digital Schengen visa को जारी करने वाला जो पहला यूरोपीय संघ देश बना फ्रेंड्स वो कौन सा बना? Right answer is France. Next है हमारा, किस स्पेस एजेंसी ने जो है 137 प्रकाश वर्ष की दूरी पर रहने योग्य सुपर अर्थ की खोज की? राइट आंसर इज नासा, जो कि अमेरिका की स्पेस एजेंसी है फ्रेंड्स, इन्होंने जो है 137 प्रकाश वर्ष की दूरी पर रहने योग्य सुपर अर्थ की जो है वो खोज की है। नेक्स्ट है आपका, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने बच्चों की बहाली और स्वदेश वापसी के लिए किस पोर्टल का अनावरण करा? तो इसका नाम है घर पोर्टल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्ट्रेलिया के जो पूर्व बल्लेबाज थे फ्रेंड्स जिसका नाम था माइकल क्लिंगर, इन्हें जो है किस क्रिकेट टीम के मुख्य कोच के रूप में नियुक्त किया गया? तो इन्हें जो है गुजरात जायंट्स के मुख्य कोच के रूप में जो है नियुक्त करा गया। ये ऑस्ट्रेलिया के जो है पूर्व बल्लेबाज थे, नाम क्या है? Michael Klinger.
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, उत्तराखंड हाई कोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश कौन बनी? Right answer is Ritu Bahri. ये जो है ये उत्तराखंड हाई कोर्ट की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश बन गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो जो 66 नंबर के ग्रैमी अवार्ड से फ्रेंड्स जो आपकी 2024 में आयोजित हुए, इसमें जो बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड है ये किसे मिला? तो ये मिला था this moment को। फरवरी 2024 में जो अंतरिक्ष में सर्वाधिक समय बिताने का रिकॉर्ड बनाया फ्रेंड्स वो आपका बनाया है ओलेग कोनोनेंको ने। नेक्स्ट है हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स बोट बोट के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने? तो ये जो है ये बने रणवीर सिंह जो कि बॉलीवुड एक्टर है। तो ये इलेक्ट्रिक ब्रांड जो जिसका नाम है बोट, इसके न्यू ब्रांड एम्बेसडर बन गए हैं। नेक्स्ट है राजस्थान हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने? Right answer is M M Srivastava. Next question, Rajasthan के जो नए महाधिवक्ता हैं फ्रेंड्स वो कौन बने? Right answer is Rajendra Prasad Gupta. Next हमारा क्वेश्चन है देश का पहला और सबसे बड़ा सर्वे पोत सर्वेक्षण जहाज जो है ये भारतीय नौसेना में शामिल किया गया है, इसका नाम क्या है? इसका नाम है आईएनएस संधायक और ये जो है देश का पहला और सबसे बड़ा जो है सर्वे पोत सर्वेक्षण जहाज है फ्रेंड्स। नेक्स्ट है आपका, और नाम इसका आपको याद रखना है आईएनएस संधायक इसका नाम है। नेक्स्ट देखिए किस राज्य के नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के पास जो है आदि योगी शिव की 242 फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित की गई? तो ये स्थापित करने की मंजूरी मिल गई है यूपी में। किस राज्य में जो है 25वां काला घोड़ा कला महोत्सव 2024 का आयोजन किया गया? तो फ्रेंड्स 25वां काला घोड़ा कला महोत्सव जो है ये 2024 में इसका आयोजन करा गया महाराष्ट्र के मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। उस महिला रोबोट अंतरिक्ष यात्री का नाम क्या है जो कि गगनयान मिशन 2024 से पहले अंतरिक्ष में उड़ान भरेगी? तो इनका नाम है व्योममित्र। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी को समर्पित 120 फीट ऊंचा देश का पहला तांबे के आवरण वाला सबसे बड़ा बापू टावर जो है फ्रेंड्स ये कहाँ स्थापित किया गया? तो ये स्थापित करा गया बिहार की कैपिटल पटना में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय खेल पत्रकार महासंघ और दिल्ली खेल पत्रकार संघ ने किस भारतीय एथलीट को जो है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2024 से सम्मानित किया गया? तो इन्होंने जो है फ्रेंड्स पीटी उषा जो कि एक एथलीट हैं, इन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2024 से सम्मानित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आज का, 3 फरवरी 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो है किस राज्य में तालाबीरा थर्मल पावर प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया? तो फ्रेंड्स नरेंद्र मोदी जी ने जो है ओडिशा राज्य में जो है 3 फरवरी 2024 को तालाबीरा थर्मल पावर प्रोजेक्ट का उद्घाटन करा है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, विश्व कैंसर दिवस 2024 कब मनाया गया? राइट आंसर इज 4 फरवरी को। और इसका थीम क्या था? थीम था close the care gap, everyone deserve access to cancer care. Next है हमारा विश्व वेटलैंड दिवस 2024 का अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो यह आयोजित हुआ फ्रेंड्स मध्य प्रदेश के इंदौर में।
नेक्स्ट है, किस देश ने पहला F I H five S पुरुष विश्व कप 2024 जो है फ्रेंड्स इसका खिताब जीता है? राइट आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? नीदरलैंड। अगर वही बात करें हम फ्रेंड्स इसमें उपविजेता टीम की तो वो रही मलेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में पूर्वोत्तर भारत का पहला प्राकृतिक चिकित्सालय जो है ये खोला जाएगा? तो पूर्वोत्तर भारत का जो पहला प्राकृतिक चिकित्सालय है फ्रेंड्स ये आपका खोला जाएगा असम के डिब्रूगढ़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने जो है उंगलई थेडी उंगल ओरिल योजना जो है फ्रेंड्स इसकी शुरुआत की? तो उंगलई थेडी उंगल ओरिल योजना जो है ये शुरू करी गई है तमिलनाडु राज्य द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा देश जो है वो लगातार चौथी बार विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2027 फाइनल की मेजबानी करेगा? तो इंग्लैंड जो है फ्रेंड्स ये लगातार चौथी बार विश्व टेस्ट चैंपियनशिप जो कि आपका 2027 में होगा इसके फाइनल की मेजबानी करेगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, बांग्लादेश के ढाका में स्मारक अमर एकुशी पुस्तक मेला 2024 का जो उद्घाटन है फ्रेंड्स ये किसने करा? तो ये करा शेख हसीना ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने सैंतीसवें सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेले का उद्घाटन किया? तो ये सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेले का उद्घाटन करा गया फ्रेंड्स हरियाणा के फरीदाबाद में हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा। नेक्स्ट हमारा कौन सा देश है जो कि वर्ष 2023 में दुनिया का शीर्ष वाहन निर्यातक देश बना? तो चीन जो है ये वर्ष 2023 में दुनिया का सबसे शीर्ष जो है वाहन निर्यातक देश बना, ठीक है। नेक्स्ट है, दो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाले पहले भारतीय सेलर जो है वो कौन बने? तो इनका नाम है विष्णु सरवनन। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व अंतर्धार्मिक सद्भाव सप्ताह जो है 2024 ये कब मनाया गया? तो ये मनाया गया 1 से 7 फरवरी तक। थीम थी इसकी शांति के लिए एकजुट। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, न्यायाधीश प्रदीप कुमार श्रीवास्तव को जो है फ्रेंड्स किस राज्य के हाई कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया? तो इन्हें जो है झारखंड राज्य के हाई कोर्ट के न्यायाधीश के रूप में नियुक्त करा गया है। नाम है इनका प्रदीप कुमार श्रीवास्तव। किस राज्य सरकार ने जो है लघु वाहन जाति द्रव्य कर क्रय लाभ योजना की शुरुआत की? तो ये योजना शुरू की गई है फ्रेंड्स ओडिशा राज्य द्वारा। भारत की जो पहली निजी हेलीकॉप्टर असेंबली लाइन है फ्रेंड्स ये स्थापित करने के लिए टाटा समूह जो है इन्होंने किसके साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? तो टाटा समूह ने जो है एयरबस के साथ जो है फ्रेंड्स समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर करे हैं भारत की पहली निजी हेलीकॉप्टर असेंबली लाइन स्थापित करने के लिए। विश्व कुष्ठ रोग दिवस 2024 जो है ये कब मनाया गया? तो विश्व कुष्ठ रोग दिवस मनाया गया 2024 में 28 जनवरी को। थीम इंपॉर्टेंट है, थीम थी कुष्ठ रोग को हराओ।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 2024 पेरिस ओलंपिक की मशाल वाहक के रूप में किसे चुना गया? Right answer is Abhinav Bindra को। नेक्स्ट है, लगातार तीसरी बार एशियाई क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? Right answer is Jay Shah. Jay Shah जो है फ्रेंड्स, इन्हें लगातार तीसरी बार एशियाई क्रिकेट परिषद यानी कि एसीसी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। खेलो इंडिया विंटर गेम्स जो कि 2024 में होगी फ्रेंड्स, इसका चौथा संस्करण खेला जाएगा 2024 में। इनका जो आयोजन है ये कहाँ किया जाएगा? तो इनका आयोजन जो है फ्रेंड्स लद्दाख के लेह में, जम्मू कश्मीर में किया जाएगा, ठीक है। और शुभंकर की बात करें यानी कि मैस्कोट की, तो मैस्कोट है इसका स्नो लेपर्ड she ने शी, और संस्करण कौन सा है 2024 में? चौथा। झारखंड के जो नए मुख्यमंत्री बन गए फ्रेंड्स, उनका नाम क्या है? Right answer is Champai Soren. Next है, एक फरवरी 2024 को अंतरिम बजट 2024 जो है ये किसके द्वारा पेश किया गया? राइट आंसर is हमारी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने जो है एक फरवरी 2024 को फ्रेंड्स अंतरिम बजट 2024 पेश किया। कितने बजे? 11 बजे। एक फरवरी 2024 को अंतरिम बजट 2024 में किस मंत्रालय को सबसे अधिक बजट आवंटित किया गया है? तो रक्षा मंत्रालय को जो है सबसे ज्यादा बजट आवंटित हुआ है। विश्व आर्द्रभूमि दिवस यानी कि वर्ल्ड वेटलैंड डे 2024 में कब सेलिब्रेट किया गया? तो ये आपका सेलिब्रेट किया गया 2 फरवरी को। थीम की बात करें, थीम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वर्ल्ड वेटलैंड डे की। वेटलैंड्स एंड ह्यूमन वेलबींग यानी कि आर्द्रभूमि और मानव कल्याण जो है थीम था 2024 का। एलन मस्क की किस कंपनी ने जो है फ्रेंड्स न्यूरोलॉजिकल विकार से पीड़ित मनुष्य के दिमाग में पहली बार चिप लगाई? तो ये लगाई है न्यूरालिंक में। पुडुचेरी के जो नए मुख्य सचिव बने उनका क्या नाम है? Right answer is Sharad Chauhan. ये पुडुचेरी के नए मुख्य सचिव बन गए हैं। नेक्स्ट है आपका भारतीय सेना के लिए मोबाइल ब्रिज सिस्टम जिसका नाम है सर्वत्र, इसको जो है किसने लॉन्च करा? तो डीआरडीओ ने जो है इसे लॉन्च करा है, नाम है इसका सर्वत्र। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आज का, किस राज्य में स्थित सूरत हवाई अड्डे को जो है अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का दर्जा मिला? तो फ्रेंड्स सूरत हवाई अड्डा जो है ये आपका है गुजरात में, और इन्हें जो है अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का दर्जा मिला है। फरवरी 2024 में भारत की जो है कितनी आर्द्रभूमियों को रामसर स्थल के रूप में शामिल किया गया? तो भारत की कुल पाँच आर्द्रभूमियों को रामसर स्थल के रूप में शामिल किया गया फ्रेंड्स फरवरी 2024 में। उनके नाम मैं आपको एक बार बता देती हूँ। तो इनमें जो है अंक समुद्र पक्षी संरक्षण रिजर्व जो कि आपका कर्नाटक में है, अघनाशिनी एस्चुएरी जो कि आपका कर्नाटक में है, मगदी केरे संरक्षण रिजर्व ये भी कर्नाटक में है, क्राईवेटी पक्षी अभयारण्य जो कि तमिलनाडु में है, लॉन्गवुड शोला रिजर्व वन जो कि तमिलनाडु में है। इन पाँच आर्द्रभूमियों को जो है फ्रेंड्स भारत की इन्हें रामसर स्थलों में जो है शामिल करा गया फरवरी 2024 में। और फ्रेंड्स फरवरी 2024 तक जो है इंडिया में कितने रामसर स्थल हैं टोटल? 80, ये आपने याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, वित्त वर्ष 2024-25 के बजट में किस वर्ष तक जो है विकसित भारत का लक्ष्य रखा गया है? राइट आंसर इज दो तक। कौन सा देश है जो कि भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2023 की सूची में शीर्ष पर रहा? तो वो आपका है डेनमार्क और भारत का इस रैंकिंग में जो है नाइन्टी थर्ड रैंक रहा। भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो इनका नाम है अनिल कुमार लाहोटी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस परेड में किस मंत्रालय की झांकी को जो है सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड मिला है? तो वो मिला है संस्कृत मंत्रालय की झांकी को और थीम था इसका भारत लोकतंत्र की जननी। समुद्री शैवाल की खेती को बढ़ावा देने पर पहला राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? तो ये आयोजन करा गया इसका गुजरात के कच्छ में। नेक्स्ट है आपका, किस क्रिकेटर ने जो है फर्स्ट क्लास क्रिकेट में सबसे तेज ट्रिपल सेंचुरी लगाकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है? तो फ्रेंड्स तन्मय अग्रवाल जो कि तेलंगाना के हैं, इन्होंने फर्स्ट क्लास क्रिकेट में सबसे तेज ट्रिपल सेंचुरी लगाकर विश्व रिकॉर्ड बनाया है। किस विश्वविद्यालय में जो है उत्तर भारत का पहला मानव डीएनए बैंक बनाया जा रहा है? तो ये बनाया जा रहा है बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में, जो कि यूपी में आपका, ठीक है। और ये जो है उत्तर भारत का पहला मानव डीएनए बैंक होगा। भारत में पहली बार जो है किस राज्य में उत्तरी अमेरिका पक्षी लॉफिंग गुल देखा गया? तो ये देखा गया फ्रेंड्स केरल के कासरगोड में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, भारत में पहली हिम तेंदुआ गणना के अनुसार जो है किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश में हिम तेंदुओं की आबादी जो है फ्रेंड्स सबसे अधिक है? तो फ्रेंड्स लद्दाख में जो है हिम तेंदुए की आबादी सबसे ज़्यादा अधिक है और कितने हैं हिम तेंदुए लद्दाख में? 477। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, काहिरा में आयोजित आईएसएसएफ विश्व कप 2024 में पुरुषों की एयर राइफल स्पर्धा में किस भारतीय ओलंपियन ने स्वर्ण पदक जीता? तो इनका नाम है दिव्यांश सिंह पनवार। नेक्स्ट है केरल के कन्नूर में चकलिया समुदाय द्वारा बोली जाने वाली किस भाषा को विलुप्त की श्रेणी में रखा गया? राइट आंसर इज मदिगा भाषा को। मलेशिया के जो फ्रेंड्स सेवनटीन्थ राजा बने हैं उनका क्या नाम है? उनका नाम है सुल्तान इब्राहिम और ये जो है ये मलेशिया के सेवनटीन्थ नंबर के राजा बने हैं। अजाली असोमनी जो है ये किस देश के चौथी बार राष्ट्रपति बने? तो ये जो है कोमोरोस के चौथी बार राष्ट्रपति बन गए हैं, नाम है इनका अजाली असोमनी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो कौन सा राज्य है जो कि भारत में सेमीकंडक्टर नीति लागू करने वाला चौथा राज्य बना? तो फ्रेंड्स यूपी जो है ये भारत में सेमीकंडक्टर नीति लागू करने वाला चौथा राज्य बन गया है। वहीं बात करें शीर्ष तीन राज्यों की तो इनकी श्रेणी में नंबर वन पे रहा है गुजरात, नंबर सेकंड पे रहा है ओडिशा और नंबर थर्ड पे रहा है तमिलनाडु आपका, ठीक है। नेक्स्ट आपका भारत में जो चौदहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2024 है ये कब मनाया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो 25 जनवरी 2024 को हमने अपना चौदहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया है फ्रेंड्स, जिसकी की थीम थी nothing like voting I vote for sure, vote जैसा कुछ नहीं, वोट जरूर डालेंगे हम। नेक्स्ट है आपका राष्ट्रीय पर्यटन दिवस 2024 में कब मनाया गया? तो ये आपका मनाया गया है जी 25 जनवरी को। थीम की बात करें राष्ट्रीय पर्यटन दिवस 2024 के, तो थीम काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। थीम थी stable journey timeless memory, stable journey timeless memory जो है राष्ट्रीय पर्यटन दिवस 2024 की थीम थी।
इसी के साथ आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुचिपुड़ी नृत्यांगना जिनका नाम था पेंड्याला लक्ष्मी प्रिया को भारत के राष्ट्रपति द्वारा जो है फ्रेंड्स प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। ये जो है इनका संबंध किस राज्य से है? तो इनका संबंध है तेलंगाना राज्य से। नेक्स्ट है आपका, किस राज्य में केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने जो है डिजिटल फोरेंसिक उत्कृष्टता केंद्र जो है फ्रेंड्स इसका उद्घाटन करा? तो केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने जो है डिजिटल फोरेंसिक उत्कृष्टता केंद्र का उद्घाटन करा है गुजरात की कैपिटल गांधीनगर में। इसी के साथ आज का सेशन का नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2024 में किसे जो है वो सुप्रीम कोर्ट के चौंतीसवें न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया? तो फ्रेंड्स इनका नाम है जस्टिस प्रसन्ना वी वराले। इन्हें जो है जनवरी 2024 में सुप्रीम कोर्ट के चौंतीसवें न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आज के सेशन का, किस देश ने जो है अमेरिका के साथ टोमहॉक मिसाइलें खरीदने के लिए समझौता किया? तो फ्रेंड्स जापान ने जो है अमेरिका के साथ टोमहॉक मिसाइलों को खरीदने के लिए समझौता किया है। फ्रेंड्स ये जो है ये आपका Last 9 मंथ्स का एक बार क्विक रिवीजन है। अगर आप वीडियो को एंड तक देखते हैं तो फॉर श्योर जो है आपको एग्जाम में Current Affairs के क्वेश्चन Last 9 मंथ्स के इसी वीडियो में से देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो आपने वीडियो को बिना स्किप किए हुए एंड तक जरूर देखना है। लास्ट में मैं आपसे 2 क्वेश्चन का जो है टेस्ट भी लूंगी और अगर आप कंप्लीट वीडियो देखोगे अच्छे से तो ही आप टेस्ट का आंसर जो है वो कर पाओगे। आपने कमेंट सेक्शन में टेस्ट का आंसर जरूर करना है कंप्लीट वीडियो दे-, करने के, अ, देखने के बाद, और आपने जो है वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर भी ज़रूर करना है और आपने जो है वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेकआउट करना है हमारी पेड पीडीएफ्स के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद द्वारा emerging cricketer of the year 2023 जो है फ्रेंड्स वो किसे चुना गया? तो ये चुना गया रचिन रविंद्र को, जो कि न्यूजीलैंड के हैं। भारत के किस राज्य में जो है दुनिया की पहली मेलेनिस्टिक टाइगर सफारी स्थापित की जाएगी? तो फ्रेंड्स ये स्थापित की जाएगी उड़ीसा के मयूरभंज में। नेक्स्ट है आपका, भारत, फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात के बीच आयोजित संयुक्त अभ्यास जिसका नाम क्या है? Desert night. डेजर्ट नाइट जो है फ्रेंड्स ये किसके द्वारा संचालित किया गया? तो ये संचालित करा गया भारतीय वायुसेना द्वारा, ठीक है। और ये जो है ये भारत, फ्रांस और संयुक्त अरब अमीरात के बीच आयोजित जो है एक संयुक्त अभ्यास था और जिसे संचालित किया भारतीय वायुसेना ने। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, अमेरिका में जो है पहली बार दोषी को फांसी देने के लिए किस गैस का उपयोग किया गया? Right answer is nitrogen gas का। नेक्स्ट, बिहार के किस पूर्व मुख्यमंत्री को जो है फ्रेंड्स मरणोपरांत देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न 2024 से सम्मानित किया गया? काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट। तो कर्पूरी ठाकुर जी जो कि भा-, बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री रह गए हैं, इन्हें जो है फ्रेंड्स मरणोपरांत देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न 2024 से सम्मानित किया गया और 2024 में जो है कुल 5 जनों को भारत रत्न मिला है। नेक्स्ट है आपका, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई ने महिला वर्ग में क्रिकेटर ऑफ द ईयर 2023 से किसे सम्मानित किया? तो फ्रेंड्स बीसीसीआई ने जो है महिला वर्ग में क्रिकेटर ऑफ द ईयर 2023 चुना है दीप्ति शर्मा को, और ये जो है ये उत्तर प्रदेश राज्य की रहने वाली हैं। नेक्स्ट आपका, विश्व स्वास्थ्य संगठन ने दक्षिण पूर्व एशिया का जो क्षेत्रीय निदेशक है फ्रेंड्स वो किसे नियुक्त किया है? वो नियुक्त करा गया है साइमा वाजिद को।
इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आज के सेशन का, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 2024 आपका कब मनाया गया? ये मनाया गया है 24 जनवरी को। थीम की बात करें, थीम इंपॉर्टेंट है। थीम है स्थायी शांति के लिए सीखना, यानी कि learning for lasting peace. Next है आपका सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 किसे प्रदान किया गया? Right answer is 60 parachute field hospital जो कि यूपी में है फ्रेंड्स, इन्हें सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2024 मिला है। सुभाष चंद्र बोस जी जो हैं फ्रेंड्स, ये एक स्वतंत्रता सेनानी थे और इनके द्वारा एक काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध नारा भी दिया दिया गया, जो कि आपको पता होना चाहिए, और नारा था वो, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। नेक्स्ट आपका इंडिया ओपन बैडमिंटन 2024 में महिला एकल का टाइटल जो है वो किसने जीता? तो इनका नाम है ताई तजू यिंग, जो कि ताइवान के हैं फ्रेंड्स। इन्होंने इंडिया ओपन बैडमिंटन 2024 में महिला एकल का टाइटल जीता है। वहीं आप अगर बात करें इंडिया ओपन बैडमिंटन 2024 में फ्रेंड्स पुरुष एकल में, तो पुरुष एकल में ये अवार्ड मिला she you QE को, जो कि चीन के हैं। और इंडिया ओपन बैडमिंटन 2024 जो है फ्रेंड्स, इसका आयोजन 16 से 21 जनवरी तक जो है नई दिल्ली के कैडी जादव इंडोर स्टेडियम में इसका आयोजन हुआ था। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, पद्म भूषण विजेता जिनका नाम है प्रोफेसर वेद प्रकाश नंदा, इन्हें जो है फ्रेंड्स जनवरी 2024 में इनका निधन हो गया। प्रोफेसर वेद प्रकाश नंदा जो है फ्रेंड्स, इन्हें पद्म भूषण मिल चुका है। तो पूछा गया है क्वेश्चन में कि इन्हें किस वर्ष में जो है पद्म भूषण प्राप्त हुआ था, तो इन्हें 2018 में जो है पद्म भूषण दिया गया था। नेक्स्ट आपका एडिनबर्ग जो कि स्कॉटलैंड में है फ्रेंड्स, इसमें आयोजित जो स्कॉटिश जूनियर ओपन अंडर 19 का खिताब है वो किस स्क्वैश खिलाड़ी ने जीता? ये जीता है अनहद सिंह ने और ये जो है ये भारत के प्लेयर हैं। विश्व पारिवारिक दिवस यानी कि ग्लोबल फैमिली डे आपका कब मनाया गया? ये मनाया गया 1 जनवरी को। थीम क्या था? थीम था परिवार एक साथ, एक उज्जवल भविष्य के लिए लचीलापन निर्माण। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आज का, उत्तर प्रदेश के किस शहर में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी ने बालिकाओं के लिए पहले सैनिक स्कूल का उद्घाटन किया? तो फ्रेंड्स यूपी के जो है वृंदावन में बालिकाओं के लिए जो है पहले सैनिक स्कूल का उद्घाटन हुआ और इस सैनिक स्कूल का नाम क्या है? नाम है संविद गुरुकुलम बालिका सैनिक स्कूल। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राजस्थान के जो नए मुख्य सचिव बन गए उनका क्या नाम है? Right answer is Sudhansh Pant. Next question, Bharat के रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ ने जो है फ्रेंड्स 1 जनवरी 2024 को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो डीआरडीओ ने जो है 1 जनवरी 2024 को अपना 66 नंबर का स्थापना दिवस मनाया है। पाकिस्तान में चुनाव के लिए पहली बार हिंदू महिला ने नॉमिनेशन भरा है, इनका क्या नाम है? इनका नाम है doctor Savira Prakash. Next question, Beti Bachao Beti Padhao की ब्रांड एम्बेसडर पिंकी को जो है बनाया गया, इनका संबंध किस राज्य से है? इनका संबंध है फ्रेंड्स यूपी राज्य से। पीएम उज्ज्वला योजना के 10 करोड़ वे लाभार्थियों का नाम क्या है? Right answer is Meera Manjhi, जो कि यूपी की हैं।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, किस देश ने जनवरी 2024 में एफ I H five S महिला हॉकी विश्व कप 2024 के पहले संस्करण का आयोजन किया? तो फ्रेंड्स इसका पहला संस्करण आयोजित हुआ ओमान के मस्कट में। भारत और किस देश के बीच सैन्य अभ्यास डेजर्ट साइक्लोन 2024 जो है इसका आयोजन किया गया? तो डेजर्ट साइक्लोन जो है ये भारत और संयुक्त अरब अमीरात के बीच इसका आयोजन हुआ था फ्रेंड्स। इसका आयोजन जो है ये 2 जनवरी से 15 जनवरी 2024 तक राजस्थान के थार रेगिस्तान में किया गया था। पृथ्वी की परत मेंटल की जांच करने के लिए जो है फ्रेंड्स किस देश ने ड्रिलिंग जहाज जिसका नाम है मेंगजियांग को लॉन्च किया? तो ये आपका लॉन्च किया है जी चीन ने। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, किस राज्य में भारत की पहली पनडुब्बी पर्यटन सुविधा शुरू की जाएगी? तो ये शुरू की जाएगी गुजरात के द्वारका में। नेक्स्ट है हमारा उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ को जो है किस विश्वविद्यालय के पदेन चांसलर के रूप में नियुक्त किया गया? राइट आंसर इज पांडिचेरी विश्वविद्यालय के। तो फ्रेंड्स जो हमारे उपराष्ट्रपति है जगदीप धनखड़ जी, इन्हें जो है पांडिचेरी विश्वविद्यालय के पदेन चांसलर के रूप में नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट है आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किस राज्य में जो है हेताई अमन उत्सव का आयोजन किया गया? तो हेताई अमन उत्सव का आयोजन किया गया तमिलनाडु राज्य में। नेक्स्ट है हमारा अर्धसैनिक बलों के आधिकारिक संरक्षण दस्तावेज को साझा करने के लिए जो है फ्रेंड्स किस ऐप को लॉन्च किया गया है? तो इस ऐप का नाम है सेंट्स ऐप। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश के अयोध्या में महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा जो है फ्रेंड्स इसका उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो महर्षि वाल्मीकि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का उद्घाटन किया गया हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा यूपी के अयोध्या में। जनवरी 2024 को जो है भारत का पहला एक्सरे पोलरीमीटर उपग्रह किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो ये लॉन्च करा गया फ्रेंड्स इसरो द्वारा। इसी के साथ नेक्स्ट है राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने जो है किस राज्य में आयोजित कार्बी युवा महोत्सव 2024 की 50वीं वर्षगांठ में भाग लिया? तो फ्रेंड्स ये आयोजित की गई थी असम के ओंगलोंग में। किस देश के राष्ट्रपति येवियर माइली ने जो है ब्रिक्स सदस्य को सदस्यता को जो है अस्वीकार कर दिया? तो फ्रेंड्स राइट आंसर इसका अर्जेंटीना है। अर्जेंटीना के राष्ट्रपति हैं जिनका नाम है जेवियर माइली, इन्होंने जो है ब्रिक्स सदस्यता को जो है अस्वीकार कर दिया है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आज के सेशन का, यूरोपीय संघ आयोग के पूर्व अध्यक्ष का क्या नाम था जिनका कि निधन हुआ है दिसंबर 2023 में? तो इनका नाम था फ्रेंड्स जैक्स डेलर्स और इनका जो है 98 इयर्स की उम्र में निधन हुआ है और ये फ्रांस के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश के अयोध्या धाम जंक्शन रेलवे स्टेशन का जो उद्घाटन है वो किसने किया? तो ये उद्घाटन करा नरेंद्र मोदी जी ने और इस स्टेशन का जो पूर्व नाम था वो था अयोध्या जंक्शन। नेक्स्ट है हमारा मैन ऑफ द ईयर 2023 पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? Right answer is L P Hemant K Srinivasulu जो है फ्रेंड्स इन्हें मैन ऑफ द ईयर 2023 पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, नाइन्टी नाइन्थ तानसेन संगीत समारोह 2023 में तानसेन सम्मान दो हज़ार बाईस से जो है वो किसे सम्मानित करा गया? Right answer is Pandit Ganpati Bhatt को जो है फ्रेंड्स तानसेन सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है किस भारतीय टेबल टेनिस खिलाड़ी ने अमेरिका के टेक्सास में W T T feeder Corpus Christi 2024 में जो है फ्रेंड्स अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय खिताब जीता है? तो इनका नाम है श्रीजा अकुला, जो कि तेलंगाना की हैं। इन्होंने जो है फ्रेंड्स अमेरिका के टेक्सास में W T T feeder Corpus Christi 2024 में जो है अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय खिताब जीता। भारत का जो प्रथम केंद्र वित्त पोषित गो अभ्यारण्य है ये किस राज्य में बनाया जाएगा? तो ये बनाया जाएगा उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी 2024 में चंद्रमा की सतह पर सफलतापूर्वक सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला दुनिया का पांचवा देश कौन सा बना? राइट आंसर is Japan. और जापान के इस मिशन का नाम था स्लिम, जिसका की फुल फॉर्म था smart lander for investigation moon mission. चंद्रमा पर जो पहुँचने वाले फ्रेंड्स पहले चार देश हैं उनके नाम मैं आपको बता देती हूँ। तो नंबर वन पे है संयुक्त अरब अमीरात, नंबर टू पे है सोवियत संघ, नंबर थ्री पे है चीन और नंबर फोर पे है हमारा प्यारा भारत। नेक्स्ट है आपका कौन सा विश्वविद्यालय जो है वो श्रीमद् भगवत गीता के उर्दू अनुवाद पर शोध करने वाला देश का पहला विश्व विश्वविद्यालय बन गया? तो ये है आपका बनारस विश्वविद्यालय जो कि उत्तर प्रदेश में है। ये जो है फ्रेंड्स ये श्रीमद् भगवत गीता के उर्दू अनुवाद पर शोध करने वाला देश का पहला विश्वविद्यालय बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो दुनिया का जो सबसे बड़ा दीपक है वो किस शहर में जगमगाया? तो ये जगमगाया अयोध्या में। अयोध्या कहाँ पे है आपका? उत्तर प्रदेश में। हरियाणा के किस जिले में जो है मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने साइंस सिटी विकसित करने की घोषणा की? तो ये घोषणा करी गई है फरीदाबाद में, ठीक है, गुरुग्राम में है ये। नेक्स्ट है हमारा उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश में स्थित अयोध्या राम मंदिर का निर्माण जो है फ्रेंड्स, इसका जो निर्माण कार्य था ये किस कंपनी को सौंपा गया था? तो ये तो सौंपा गया था लॉर्सन एंड टुब्रो कंपनी को। नेक्स्ट है हमारा उत्तर प्रदेश में स्थित अयोध्या राम मंदिर को किस वास्तुकला शैली में बनाया गया? तो इसे बनाया गया है नागर शैली में। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश में स्थित अयोध्या राम मंदिर के जो वास्तुकार हैं फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? उनका नाम है चंद्रकांत सोमपुरा और आशीष सोमपुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्ब्स 2023 की रिपोर्ट के अनुसार जो है फ्रेंड्स स्वर्ण भंडार के मामले में भारत किस स्थान पर रहा? तो भारत रहा इसमें नौवें स्थान पर। टॉप तीन कंट्रीज मैं आपको बता देती हूँ, तो इसमें नंबर वन पे रहा अमेरिका, नंबर टू पे रहा जर्मनी, नंबर थ्री पे आपका रहा इटली और हमारा भारत रहा नौवें नंबर पर, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, छह बार भारत की गणतंत्र दिवस परेड में विदेशी मेहमान बनने वाले एकमात्र देश जो है वो कौन सा बना? वो बना है फ्रांस। और फ्रेंड्स पचहत्तरवां गणतंत्र दिवस जो कि हमारा 2024 में सेलिब्रेट करा है, इसके जो अतिथि थे वो थे फ्रांस के राष्ट्रपति, जिनका नाम था इमैनुअल मैक्रोन, ठीक है। नेक्स्ट है आपका अयोध्या राम मंदिर में 51 इंच ऊँची रामलला जी की जो मूर्ति है बाल रूप की पाँच वर्ष की, इसकी जो प्राण प्रतिष्ठा है फ्रेंड्स ये किस तिथि को की गई थी? तो ये की गई थी 22 जनवरी 2024 को।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस एकमात्र भारतीय खिलाड़ी ने जो है विंटर यूथ ओलंपिक 2024 में भाग लिया है? तो फ्रेंड्स साहिल ठाकुर जो हैं, जो कि अल्पाइन स्कीयर हैं फ्रेंड्स, इन्होंने जो है भारतीय, ये एकमात्र ऐसे भारतीय खिलाड़ी हैं जिन्होंने कि विंटर यूथ ओलंपिक 2024 में पार्टिसिपेट करा है। नेक्स्ट है आपका जनवरी 2024 में जी सेवेंटी सेवन शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन किया गया था फ्रेंड्स युगांडा के कंपाला में। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने जो है जनवरी 2024 में किस देश को मलेरिया मुक्त घोषित किया? Right answer is Cape Verde, जो कि अफ्रीका में है फ्रेंड्स। इन्हें जो है विश्व स्वास्थ्य संगठन ने जनवरी 2024 में मलेरिया मुक्त घोषित किया है। इसी के साथ आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश को मत्स्य पालन प्रबंधन पर खाद्य और कृषि संगठन उप समिति के पहले उपाध्यक्ष के रूप में चुना गया? तो ये है हमारा भारत। युगांडा में जो जी सेवेंटी सेवन के तीसरे शिखर सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व है फ्रेंड्स, ये किसने किया? तो ये प्रतिनिधित्व करा गया वी मुरलीधरन जी के द्वारा। नेक्स्ट है आपका ग्रामीण महिला उद्यमियों को सशक्त बनाने के उद्देश्य से किस राज्य में मुख्यमंत्री महिला उद्यमिता अभियान का अनावरण किया गया? राइट आंसर is Assam राज्य में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने, जी ने जो है 22 जनवरी 2024 को नई दिल्ली में असाधारण प्रतिभा वाले कितने बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया? राइट आंसर is 19 बच्चों को। नेक्स्ट है, शिक्षा मंत्रालय ने कितनी वर्ष से कम आयु के विद्यार्थियों के कोचिंग केंद्र में प्रवेश पर रोक लगा दी? तो फ्रेंड्स शिक्षा मंत्रालय ने जो है 16 वर्ष से कम आयु के विद्यार्थियों के कोचिंग केंद्र में प्रवेश पर रोक लगा दी है। नेक्स्ट हम, हमारा क्वेश्चन है युद्ध अभ्यास, जिसका नाम क्या है? नाम है स्टीड फास्ट डिफेंडर 2024। इसका जो आयोजन है फ्रेंड्स ये किसके द्वारा आयोजित किया गया था? तो ये आपका आयोजित करा गया था नाटो द्वारा। रिकॉर्ड आठवीं बार जो है बाल्कन एथलीट 2023 का खिताब किस खिलाड़ी ने जीता? तो ये जीता है नोवाक जोकोविच ने, जो कि सर्बिया के हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, इंडियन इम्यूनोलॉजिकल्स ने देश की पहली स्वदेशी हेपेटाइटिस ए वैक्सीन जो है लॉन्च की, इसका क्या नाम है? तो इसका नाम है हैवी श्योर। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त विशेष बल अभ्यास जिसका नाम है खंजर 2024, इसका जो फ्रेंड्स ग्यारहवां संस्करण है ये भारत और किस देश के बीच आयोजित हुआ? तो इसका ग्यारहवां संस्करण आयोजित किया गया था भारत और किर्गिस्तान के बीच। नाम क्या है इस संयुक्त विशेष बल अभ्यास का? खंजर 2024। नेक्स्ट आपका संयुक्त विशेष बल अभ्यास जिसका नाम है चक्रवात 2024, इसका जो फ्रेंड्स दूसरा एडिशन था ये भारत और किस देश के बीच आयोजित हुआ? तो ये आयोजित हुआ है इसका सेकेंड एडिशन भारत और मिस्र देश के बीच, जिसे कि इजिप्ट भी कहा जाता है। इसी के साथ आज का नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान 2024 से किसे सम्मानित किया गया? Right answer is doctor Ritu Karidhal और नवीन तिवारी जो है फ्रेंड्स, इन्हें जो है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा उत्तर प्रदेश गौरव सम्मान 2024 से सम्मानित करा गया है। डॉक्टर रितु करिधल जो हैं ये इसरो में कार्यरत हैं प्रेजेंट टाइम में। नेक्स्ट है 16 साल की बातचीत के बाद जो है फ्रेंड्स भारत ने किस देश के बीच में मुक्त व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किए? तो भारत ने जो है स्विट्जरलैंड देश के साथ जो है मुक्त व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर करे हैं 16 साल की बातचीत के बाद। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड यानी कि बीसीसीआई ने जो है पुरुष वर्ग में क्रिकेटर ऑफ द ईयर 2023 से किसे सम्मानित किया? Right answer is Shubman Gill को। नेक्स्ट क्वेश्चन, गणतंत्र भारत के 75 वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में जो है फ्रेंड्स हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान का उद्घाटन किसके द्वारा किया गया? तो ये उद्घाटन करा गया हमारे उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी के द्वारा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, पराक्रम दिवस 2024 जिसे कि हम सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती के रूप में मनाते हैं और 2024 में हमने इनकी 127वीं जयंती मनाई है। ये जो है आपका कब मनाया गया? तो ये मनाया गया फ्रेंड्स 23 जनवरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने गणतंत्र दिवस के अवसर पर जो है कितने बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 प्रदान किए? तो कुल जो है 19 बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार मिले 2024 के गणतंत्र दिवस के अवसर पर। नेक्स्ट है आपका, किस भारतीय अभिनेत्री को जो है पहली बार सऊदी अरब के जॉय अवार्ड 2024 से सम्मानित किया गया? Right answer is Alia Bhatt. तो आलिया भट्ट जो है फ्रेंड्स इन्हें जो है पहली बार सऊदी अरब के जॉय अवार्ड से 2024 से सम्मानित किया गया है। संयुक्त राष्ट्र महासभा के 78 अधिवेशन के अध्यक्ष पाँच दिवसीय भारत यात्रा पर आए हैं, इनका क्या नाम है? इनका नाम है डेनिस फ्रांसिस। नेक्स्ट is Kargil के पर्यटन विभाग ने कहां पर जो है जातीय खाद्य उत्सव जिसका नाम क्या है ममनी महोत्सव, इसका आयोजन किया। तो फ्रेंड्स ममनी महोत्सव का आयोजन करा गया लद्दाख में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो जम्मू कश्मीर के किस मंदिर में गोल मेला का आयोजन हुआ? तो ये आयोजन हुआ फ्रेंड्स जम्मू कश्मीर के उधमपुर में ये मंदिर है जिसका नाम है जगन्नाथ मंदिर। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी ने किस केंद्र शासित प्रदेश में जो है शांति के लिए एशियाई बौद्ध सम्मेलन 2024 की 12वीं महासभा का उद्घाटन करा? तो ये उद्घाटन करा गया नई दिल्ली में। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, भारत के तीन पूर्वोत्तर राज्य त्रिपुरा, मणिपुर और मेघालय ने जो है अपना स्थापना दिवस कब मनाया? तो फ्रेंड्स इन तीनों ने जो है अपना स्थापना दिवस मनाया है 21 जनवरी को। कौन सा स्थापना वर्ष है इन तीनों का? 1972। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस शहर में श्री खोडल धाम ट्रस्ट कैंसर अस्पताल की आधारशिला रखी? राइट आंसर इज गुजरात के राजकोट में। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शहर में डेजर्ट फेस्टिवल 2024 जो है फ्रेंड्स इसका आयोजन किया गया? तो जैसलमेर जो कि राजस्थान में है, यहाँ डेजर्ट फेस्टिवल 2024 का आयोजन हुआ था और इसका जो थीम था वो था back to the desert.
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हांगकांग में आयोजित एशियाई मैराथन चैंपियनशिप 2024 में जो स्वर्ण पदक जीतने वाले फ्रेंड्स दूसरे भारतीय पुरुष धावक बने हैं, उनका क्या नाम है? उनका नाम है फ्रेंड्स मान सिंह। अगर हम वहीं बात करें पहले भारतीय पुरुष धावक की जिन्होंने की एशियाई मैराथन चैंपियनशिप जीती है, तो उनका नाम था गोपी थोनाकल, ये भी आपने याद रखना है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है बुक्स से जुड़ा हुआ, तो brave heart of Assam Lachit Barphukan नामक पुस्तक के जो लेखक है फ्रेंड्स वो कौन है? तो इन, इस पुस्तक के लेखक है अरुण कुमार दत्ता। वहीं बात करें इस बुक के विमोचन की, तो इसका विमोचन भी कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि इस बुक का जो है विमोचन किसने करा है, तो विमोचन करा है फ्रेंड्स हमारे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी ने। नेक्स्ट है जनवरी 2024 में डकार रैली 2024 में सबसे उम्रदराज विजेता जो रहे वो कौन रहे? वो आपके रहे कार्लोस सैंस जो कि स्पेन के हैं। नेक्स्ट 21 जनवरी 2024 को मेक्सिको के किस शहर में राम मंदिर का उद्घाटन किया गया? तो फ्रेंड्स मेक्सिको के क्वेरेतारो शहर में जो है 21 जनवरी 2024 को राम मंदिर का उद्घाटन हुआ है। नेक्स्ट है हमारा युगांडा में जी सेवेंटी सेवन के तीसरे शिखर सम्मेलन में जो फ्रेंड्स भारत का प्रतिनिधित्व है ये किसने करा? ये करा है वी मुरलीधरन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रामीण महिला उद्यमियों को सशक्त बनाने के उद्देश्य से जो है किस राज्य में मुख्यमंत्री महिला उद्यमिता अभियान का अनावरण किया गया? तो ये अभियान का अनावरण हुआ है असम में। इस अभियान के थ्रू क्या होगा, ग्रामीण महिला उद्यमियों को जो है फ्रेंड्स सशक्त बनाया जाएगा। ठीक है, नाम क्या है अभियान का? मुख्यमंत्री महिला उद्यमिता अभियान। और फ्रेंड्स करंट में जो असम के मुख्यमंत्री हैं उनका नाम भी आपको पता होना चाहिए। तो जो हेमंत विश्वा शर्मा है ये करंट में मुख्यमंत्री हैं असम के। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने जो है 22 जनवरी 2024 को नई दिल्ली में असाधारण प्रतिभा वाले कितने बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया? राइट आंसर इज 19। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, 22 जनवरी 2024 को आकाशवाणी ने जो है किस एक नए चैनल का शुभारंभ किया? तो फ्रेंड्स 22 जनवरी 2024 को आकाशवाणी ने जो है आराधना चैनल का जो है शुभारंभ करा है। टी ट्वेंटी क्रिकेट में जो सबसे ज़्यादा शतक लगाने वाले बल्लेबाज बन गए उनका नाम है रोहित शर्मा। 9 साल बाद फिर से किस राज्य में जो है भैंसों की लड़ाई जिसे कि मोहजुज के नाम से जाना जाता है इसे आयोजित किया गया? तो ये आपका आयोजित करा गया फ्रेंड्स असम में 9 साल के बाद। वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की मूर्ति स्टैचू ऑफ सोशल जस्टिस जिसका नाम है इसका उद्घाटन कहाँ करा? तो ये उद्घाटन करा गया है फ्रेंड्स आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की मूर्ति का जो अनावरण है, ये क्वेश्चन रिपीट है, इसे आप स्किप कर दीजिएगा। किस राज्य के कच्ची खरे खजूर को जीआई टैग प्राप्त हुआ? तो ये आपका है गुजरात राज्य का और इसे जीआई टैग दिया गया अभी रिसेंट में ही। नेक्स्ट है असम सौरभ पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? तो फ्रेंड्स इससे जो है हिमा दास जी को सम्मानित किया जाएगा, जो कि एथलेटिक्स की हैं। डॉक्टर किशन चंद नौटियाल जो कि कला और संस्कृत से के क्षेत्र से जुड़े हैं, इन्हें मिलेगा। एल्विस अली हजारिका जो कि आपके तैराकी के प्लेयर हैं, इन्हें मिलेगा। और नादीराम देवरी जो कि तिवा नृत्य करती हैं, इन्हें जो है असम सौरभ पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया जाएगा। नेक्स्ट है पशुपालन और डेयरी मंत्रालय भारत सरकार की रिपोर्ट के अनुसार जो है सभी तरह के मवेशियों के दूध उत्पादन में विश्व में जो शीर्ष पर रहा फ्रेंड्स देश, उसका क्या नाम है? तो उसका नाम है भारत। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश के किन शहरों में सबसे स्वच्छ गंगा टाउन का पुरस्कार जीता? तो उत्तर प्रदेश के वाराणसी और प्रयागराज ने जो है सबसे स्वच्छ गंगा टाउन का पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, असम के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार असम वैभव सम्मान 2023 से किसे सम्मानित किया जाएगा? Right answer is Ranjan Gogoi को, जो कि हमारे 46 नंबर के मुख्य न्यायाधीश हैं। किस देश में जो है फ्रेंड्स 19वीं शताब्दी का उत्सव जिसका नाम क्या है गोरुजुदाई, जो कि एक बुल फाइटिंग होती है, इसका आयोजन किया गया। तो इसका आयोजन किया गया आपके नेपाल में। नेक्स्ट है आपका ग्वाटेमाला के जो नए राष्ट्रपति बन गए उनका क्या नाम है? Right answer is Bernardo Arevalo जो है फ्रेंड्स की ग्वाटेमाला के न्यू प्रेसिडेंट बन गए हैं। नेक्स्ट है आपका संयुक्त अरब अमीरात ने किसे अंतर्राष्ट्रीय खेल व्यक्तित्व पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया? Right answer is Gianni Infantino को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय सेना ने एंड टू एंड सुरक्षित मोबाइल इकोसिस्टम जो है ये विकसित किया है, इसका नाम क्या है? इसका नाम है फ्रेंड्स संभव। संभव की अगर हम फुल फॉर्म की बात करें तो फुल फॉर्म है इसका secure army mobile Bharat version. Next आपका नई दिल्ली में आयोजित शांति के लिए एशियाई बौद्ध सम्मेलन की बारहवीं महासभा का जो उद्घाटन है फ्रेंड्स की किसने किया? तो ये उद्घाटन करा हमारे उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी ने और इसका जो थीम था वो था the Buddhist voice of global south. Next आपका जम्मू कश्मीर के बारामूला में झेलम स्टेडियम जाम्बाज पोरा का नया नाम क्या हो गया है? तो इसका नया नाम हो गया है general Bipin Rawat stadium. Next है नीति आयोग की बहुआयामी गरीबी रिपोर्ट के अनुसार पिछले नौ वर्ष में लगभग कितने लोग गरीबी से बाहर आए? Right answer is 25 crore. Next question है आपका, भारत के लाइफ लाइट वेट टैंक जिसका नाम है जोरावर, इसका जो परीक्षण है फ्रेंड्स की किसने करा? तो डीआरडीओ ने जो है भारत के लाइट वेट टैंक जोरावर का परीक्षण करा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वित्त वर्ष 2022-23 रिपोर्टिंग के लिए जो प्रतिष्ठित आईसीएआई अवार्ड है फ्रेंड्स की किसे मिला? ये मिला है आपका रेक लिमिटेड को। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, किस महाद्वीप पर दुर्लभ सफेद पेंगुइन जो है फ्रेंड्स की देखा गया? तो ये आपका देखा गया अंटार्कटिका महाद्वीप पर, ठीक है। और ये जो है एक दुर्लभ जो है सफेद पेंगुइन है और ये आपका देखा गया है अंटार्कटिका महाद्वीप पर, आपने याद रखना है। जनवरी 2024 में जो विश्वनाथन आनंद है फ्रेंड्स, इन्हें पछाड़कर भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी कौन बन गए? तो रमेश बाबू प्रज्ञानंद जो है फ्रेंड्स, ये जनवरी 2024 में विश्वनाथ नाथन आनंद जी को पछाड़ कर भारत के नंबर वन शतरंज खिलाड़ी बन गए हैं। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जनवरी 2024 में विश्व आर्थिक मंच की जो फिफ्टी फोर्थ वार्षिक बैठक थी फ्रेंड्स, इसका आयोजन कहाँ किया गया था? तो इसका आयोजन आपका किया गया था स्विट्जरलैंड के दावोस में। बात करें इसकी थीम की, जो विश्व आर्थिक मंच की फिफ्टी फोर्थ नंबर की वार्षिक बैठक थी, इसकी थीम थीम इंपॉर्टेंट है, थीम आपको याद रखनी है, रिबिल्डिंग ट्रस्ट जो है फ्रेंड्स इसकी थीम थी। भारतीय सेना ने जो है जम्मू कश्मीर के राजौरी और पुंछ इलाके से आतंकवादियों का सफाया करने के लिए जो है फ्रेंड्स वो किस ऑपरेशन को शुरू किया? तो उस ऑपरेशन का नाम था ऑपरेशन सर्वशक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भारत की पहली आईएसओ 27001 2022 प्रमाणित फर्म जो है वो कौन सी कंपनी बनी? तो वो आपकी बनी है Haldia petrochemicals. Next important question, Uttar Pradesh के अयोध्या शहर में जो है फ्रेंड्स किस नदी पर भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित नाव चलाई जाएगी? तो जो सरयू नदी है फ्रेंड्स यहाँ पर भारत की पहली सौर ऊर्जा संचालित नाव चलाई जाएगी और ये आपकी है अयोध्या शहर में यूपी के। जनवरी 2024 में जो है किस राज्य में नौवें भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का आयोजन हुआ? तो ये आयोजन हुआ हरियाणा में। थीम की बात करें तो थीम था इसका अमृतकाल में विज्ञान और प्रौद्योगिकी सार्वजनिक आउटरीच। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी 2024 में किस राज्य में जो है फ्रेंड्स जल्लीकट्टू त्यौहार का आयोजन किया गया? तो जल्लीकट्टू त्यौहार जो है जनवरी 2024 में इसका आयोजन हुआ तमिलनाडु राज्य में। नेक्स्ट है ऑपरेशन अमृत जो है फ्रेंड्स ये किस राज्य में शुरू किया गया? तो ऑपरेशन अमृत आपका शुरू हुआ केरल राज्य में। अमृत की फुल फॉर्म की बात करें तो इसका फुल फॉर्म है anti microbial resistance interventions for total health. किस स्पेस एजेंसी ने जो है जासूसी उपग्रह ऑप्टिकल एट फ्रेंड्स इसका सफल प्रक्षेपण किया है? तो ये आपका करा है जाक्सा ने और इसका जो प्रक्षेपण है फ्रेंड्स ये करा गया 12 जनवरी 2024 को तनेगाशिमा अंतरिक्ष केंद्र से। राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस 2024 जो है ये कब मनाया गया? राइट आंसर is 16 जनवरी को। और थीम क्या थी राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस 2024 की? स्टार्टअप्स अनलॉकिंग इनफाइनाइट पोटेंशियल। पचहत्तरवें एमी पुरस्कार 2024 में जो फ्रेंड्स बेस्ट ड्रामा सीरीज का अवार्ड है ये किसने जीता? तो ये जीता है सक्सेशन ने। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, मवेशियों का त्यौहार जिसका नाम क्या है? कनुमा। इसका जो आयोजन है ये किस राज्य में किया गया? तो कनुमा का आयोजन करा गया था तेलंगाना में और ये मवेशियों का त्यौहार है। जनवरी 2024 में जो भारत की किस शहर में दिव्य कला मेला 2024 का आयोजन हुआ? तो ये आयोजन हुआ महाराष्ट्र के नागपुर में और इसका जो आयोजन है फ्रेंड्स की 12 जनवरी से 21 जनवरी 2024 तक नागपुर में किया गया था। लाई चिंग-ते जो है ये किस देश के तीसरी बार राष्ट्रपति चुने गए? तो लाई चिंग-ते जो है ये ताइवान के तीसरी बार राष्ट्रपति चुने गए हैं। नेक्स्ट है Gandhi life in three campaigns नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई? तो इसके लेखक है एम जे अकबर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस टाइगर रिजर्व को जो है फ्रेंड्स भारत के पहले डार्क स्काई पार्क का दर्जा दिया गया? तो ये आपका है पेंच टाइगर रिजर्व। किस राज्य में है? महाराष्ट्र राज्य में। भारतीय सेना ने सैन्य इतिहास के डिजिटल संग्रह के लिए जो है कौन सा प्रोजेक्ट शुरू किया? तो इस प्रोजेक्ट का नाम है, नाम है प्रोजेक्ट शौर्य संकलन। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जनवरी 2024 में दीव में आयोजित जो पहले मल्टी स्पोर्ट्स बीच गेम्स थे फ्रेंड्स, इसमें जो है कौन सा राज्य चैंपियन बना? तो ये बना मध्य प्रदेश राज्य। टी ट्वेंटी आई क्रिकेट के इतिहास में जो है 150 मैच खेलने वाले पहले पुरुष क्रिकेटर कौन बने? तो ये बन गए हैं रोहित शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने युवकों को रोजगार उपलब्ध कराने के लिए मिशन 60,000 की शुरुआत की? तो ये शुरुआत की गई है हरियाणा द्वारा। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, किस राज्य, किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर भारत के पहले राजमार्ग स्टील स्लैग रोड खंड जो है फ्रेंड्स इसका उद्घाटन किया गया? तो ये उद्घाटन करा गया नेशनल हाईवे 66 पर। एशिया का जो सबसे बड़ा नागरिक उड्डयन कार्यक्रम है फ्रेंड्स जिसका नाम है विंग्स इंडिया 2024, इसका आयोजन जो है ये कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन करा गया था हैदराबाद के बेगमपेट हवाई अड्डे पर। नेक्स्ट है आपका भारतीय सेना दिवस 2024 कब मनाया गया? तो ये माना, मनाया गया है भारतीय सेना दिवस 15 जनवरी को। नेक्स्ट है an uncommon love the early life of Sudha and Narayan Murthy नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Right answer is Chitra Banerjee Divakaruni. Next हमारा क्वेश्चन है ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट 2024 जो है फ्रेंड्स की किसने जारी की है? तो ये जारी की गई है विश्व आर्थिक मंच ने। फ्रेंड्स अगर आपको हमारी पेड पीडीएफ्स बाई करनी है इंग्लिश या हिंदी मीडियम में तो आप हमारी वीडियो का जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेकआउट कर लेना। वहाँ पे आपको सभी लिंक्स मिल जाएंगे, हमारी वेबसाइट का लिंक मिल जाएगा, आप इजीली जो है हमारी ई बुक्स बाई कर सकते हैं इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम्स में, ठीक है। वहाँ पे आपको जो है 2023 की ईयरली बुक मिल जाएगी, 2024 की जैन, जैन मंथ की जो है Current Affairs की बुक मिल जाएगी, Polity की ई बुक मिल जाएगी, और ये सभी ई बुक्स जो हैं आपको इंग्लिश मीडियम में भी मिल जाएगी। अगर इंग्लिश मीडियम का कोई स्टूडेंट यहाँ पे वीडियो देख रहा है तो वो जो है इंग्लिश मीडियम में भी ई बुक्स बाई कर सकता है। वहाँ आपको बायोलॉजी की ई बुक भी मिल जाएगी, ठीक है। और हमारा ऐप भी लॉन्च हो चुका है, आप हमारे ऐप, ऐप को भी ज़रूर डाउनलोड करिएगा, Ravi Study IQ GK के नाम से है। और ऐप का भी लिंक जो है आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से उसे जो है ईजिली बाई कर सकते हैं। वहाँ पे आपको डेली जो है Current Affairs का क्विज़ करवाया जाता है, इसके अलावा जो है काफ़ी सारा कंटेंट प्रोवाइड करवाया जाता है, आप वहाँ पे क्विज़ लगा सकते हैं और अपने एग्जाम की प्रिपरेशन को जो है और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। नेक्स्ट है महाराष्ट्र राज्य में देश के जो सबसे लंबे समुद्री पुल जिसका नाम है अटल सेतु, इसका उद्घाटन किसने किया? तो ये उद्घाटन करा नरेंद्र मोदी जी ने। अटल सेतु के ऊपर भी कंप्लीट वीडियो जो है कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के साथ चैनल पे अपलोडेड है, आप जरूर चेकआउट कर लेना। दक्षिणी नौसेना कमान के चीफ ऑफ स्टाफ का पदभार किसने संभाला? तो ये संभाला है उपल कुंडू ने। नेक्स्ट है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में डेढ़ सौ विकेट लेने वाले जो पहले गेंदबाज बने फ्रेंड्स, इनका क्या नाम है? इनका नाम है टिम साउथी, जो कि न्यूजीलैंड के प्लेयर हैं।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किस देश में नौवें एशियाई शीतकालीन खेल 2025 का जो है फ्रेंड्स आयोजन किया जाएगा? तो ये आयोजन किया जाएगा चीन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और किस देश की नौसेना के बीच पहला द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास जिसका नाम है अयोध्या का आयोजन हुआ? यह आयोजन हुआ फ्रेंड्स भारत और थाईलैंड के बीच, और ये जो है भारत और थाईलैंड की नौसेना के बीच पहला द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास है जिसका नाम क्या है? अयोध्या। ठीक है, नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने उत्तर प्रदेश के किस शहर में अत्याधुनिक सभागार अभिज्ञान को लॉन्च किया? तो ये लॉन्च करा गया है गाजियाबाद में और इसका उद्घाटन करा है रक्षा सचिव जिनका नाम है गिरिधर अरमाने जी ने। किस शामनी अवार्ड को जो है स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 का शीर्ष अवार्ड मिला? तो ये मिला फ्रेंड्स महू कैंट को, और ये मध्य प्रदेश का है। सामान्य नागरिक संहिता को लागू करने वाला जो भारत का तीसरा राज्य है वो कौन सा बन गया? तो यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू करने वाला जो है भारत का तीसरा राज्य बन गया फ्रेंड्स असम। अगर बात करें पहले दो राज्यों की तो उनमें है गोवा और उत्तराखंड। भारत और मालदीव के बीच उच्च स्तरीय कोर ग्रुप की पहली बैठक कहाँ संपन्न हुई? राइट आंसर is माले में। नेक्स्ट है आपका, किस देश ने यूनाइटेड कप 2024 जीता? तो ये जीता फ्रेंड्स जर्मनी ने। उपविजेता का भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि काफ़ी बार एग्जाम में उपविजेता भी पूछ लिया जाता है। तो इसमें जो उपविजेता है वो रहा पोलैंड। और बात करें इसके एडिशन की तो 2024 में इसका दूसरा संस्करण जो है वो आयोजित हुआ था यूनाइटेड कप का। नेक्स्ट है उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए जो इंडियन ऑफ द ईयर 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो इसरो को जो है उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए इंडियन ऑफ द ईयर 2023 से सम्मानित किया गया है। भारतीय नौसेना ने जो है फ्रेंड्स किस देश में आयोजित हुआ अभ्यास सी ड्रैगन 24 में भाग लिया? तो भारतीय सेना ने जो है फ्रेंड्स अमेरिका में आयोजित अभ्यास जिसका नाम क्या है सी ड्रैगन 24, इसमें पार्टिसिपेट करा है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 के अनुसार जो है देश का सबसे स्वच्छ राज्य कौन सा बना? तो फ्रेंड्स देश का सर्व जो है सबसे स्वच्छ राज्य बन गया आपका महाराष्ट्र राज्य स्वच्छ सर्वेक्षण 2023 के अनुसार। शीर्ष तीन राज्यों के नाम मैं आपको बता देती हूँ। नंबर वन पे रहा महाराष्ट्र, नंबर टू पे रहा आपका मध्य प्रदेश, नंबर थ्री पे रहा छत्तीसगढ़। नेक्स्ट है centre for research on energy and clean air की एक रिपोर्ट के अनुसार जो है वर्ष 2023 में भारत का जो सबसे प्रदूषित शहर फ्रेंड्स वो कौन सा बना? वो आपका बना फ्रेंड्स मेघालय का बर्नीहाट शहर। ठीक है, centre for research on energy and clean air की एक रिपोर्ट के अनुसार जो वर्ष 2023 में भारत का सबसे प्रदूषित शहर है वो है बर्नीहाट। कहाँ पे है? मेघालय में। नेक्स्ट है महाराष्ट्र सरकार ने जो है लुप्त प्राय कैनिड्स जीवों के लिए जो है किस कंजर्वेशन रिजर्व की स्थापना की? तो इसका नाम है Atpadi conservation reserve. Next question, Modi energy energy green future नामक पुस्तक का विमोचन किसने करा? तो ये विमोचन करा गया भूपेंद्र यादव जी के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय सड़क सुरक्षा सप्ताह 2024 कब मनाया गया? तो फ्रेंड्स ये आपका मनाया गया था 11 से 17 जनवरी तक और थीम था इसका सड़क सुरक्षा नायक बने, यानी become a road safety hero. दूसरी बार जो भूटान के प्रधानमंत्री बन गए उनका क्या नाम है? Right answer is Tshering Tobgay. ये जो है सेकंड टाइम भूटान के प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव कर जाते हैं। तो विश्व व्यापार संगठन में जो भारत के अगले राजदूत के रूप में फ्रेंड्स नियुक्त हुए हैं उनका नाम है सेंथिल पांडियन सी। नेक्स्ट है भारतीय नौसेना का बहुराष्ट्रीय अभ्यास जिसका नाम है मिलन 24, इसका आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो मिलन 24 का आयोजन किया जाएगा फ्रेंड्स विशाखापट्टनम में और इसका जो आयोजन है ये 19 से 27 फरवरी 2024 तक किया जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 27वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? तो फ्रेंड्स प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 27वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव जो है इसका उद्घाटन हुआ महाराष्ट्र के नासिक में और इसका उद्घाटन जो है ये 22 जनवरी 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया था। थीम क्या थी इसकी? थीम थी विकसित भारत 2047 युवा के लिए युवा द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, जनवरी 2024 में घुड़सवारी में अर्जुन अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी? Right answer is Divya Kirti Singh, जो कि राजस्थान की हैं। किस राज्य की कच्ची खरे खजूर को जो है जीआई टैग मिला? तो फ्रेंड्स ये है गुजरात का। किस राज्य सरकार ने जो है महतारी वंदना योजना 2024 की शुरुआत की? तो ये शुरुआत करी है छत्तीसगढ़ राज्य की सरकार द्वारा। नाम क्या है योजना का? महतारी वंदना योजना। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है किस राज्य में जो है नौवां अंतर्राष्ट्रीय गुब्बारा महोत्सव 2024 का आयोजन किया गया? राइट आंसर is Pollachi, जो कि तमिलनाडु में है फ्रेंड्स। यहाँ पे नौवें अंतर्राष्ट्रीय गुब्बारा महोत्सव का आयोजन हुआ 2024 में। नेक्स्ट है थ्री डी शहरी स्थानिक डिजिटल ट्विन बनाने वाला पहला भारतीय शहर कौन सा बना? राइट आंसर is Varanasi, जो कि यूपी में है। ये थ्री डी शहरी स्थानिक डिजिटल ट्विन बनाने वाला पहला भारतीय शहर बन गया है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन है जनवरी 2024 में किस देश की संसद ने जो है फ्रेंड्स स्वीडन को नाटो में शामिल किए जाने के प्रस्ताव को मंजूरी दी? यह है आपका तुर्की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस भारतीय क्रिकेटर को जो है वर्ष 2022-23 के लिए पुरुष वर्ग में सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर का पोली उमरीगर पुरस्कार प्रदान किया गया? Right answer is Shubman Gill को। नेक्स्ट क्वेश्चन, रोल्स रॉयस द्वारा भारत में लॉन्च की गई एक पहली इलेक्ट्रिक कार का नाम क्या है? Right answer is Spectre EV. Next है सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी के जो नए महानिदेशक बन गए फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है दलजीत सिंह चौधरी। ये जो है ये सशस्त्र सीमा बल के नए महानिदेशक नियुक्त हुए हैं। फीफा फुटबॉल अवार्ड्स 2023 में जो सर्वश्रेष्ठ महिला खिलाड़ी का अवार्ड है फ्रेंड्स की किसे मिला? Right answer is Aitana Bonmati को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा देश है जिसने कि सेवेंटी फर्स्ट मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता की मेजबानी की? वो करेगा भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन, पैंतीस साल में ग्रैंड स्लैम में वरीयता प्राप्त खिलाड़ी को हराने वाले पहले भारतीय पुरुष कौन बने? Right answer is Sumit Nagal. Next important question, FIFA football awards 2023 में जो सर्वश्रेष्ठ पुरुष खिलाड़ी का अवार्ड है फ्रेंड्स की किसे मिला? ये मिला है लियोनेल मेसी को। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, जनवरी 2024 में केरल के तिरुवनंतपुरम में वैश्विक विज्ञान महोत्सव 2024 का उद्घाटन किसने किया? Right answer is Pinarayi Vijayan ji ने। 2024 में जो है फ्रेंड्स किस एकमात्र विदेशी को पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इनका नाम है यंग लियू और ये जो है एकमात्र विदेशी हैं जिन्हें कि पद्म भूषण अवार्ड मिलेगा 2024 का। किस कंट्री के हैं ये? ताइवान के। नेक्स्ट है भारत की पहली महिला महावत व एलिफेंट गर्ल के नाम से मशहूर 67 वर्षीय पार्वती बरुआ को जो है फ्रेंड्स पद्मश्री पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। ये जो है ये किस राज्य की है? ये है असम राज्य की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तो किस देश की सरकार ने 22 जनवरी को अयोध्या राम मंदिर दिवस घोषित किया? राइट आंसर इज कनाडा की। 96 ऑस्कर 2024 के लिए नामित हुई भारतीय documentary film to kill a tiger का निर्देशन जो है वो किसने किया है? तो इसका निर्देशन करा है निशा पाहुजा ने। नेक्स्ट है आपका, किसने मछुआरों के लिए दूसरी पीढ़ी का आपदा चेतावनी प्रशिक्षित डैट एस जी विकसित करा? राइट आंसर इज इसरो ने। डैट एस जी का जो है फ्रेंड्स की second generation distress alert transmitter जो है इसका फुल फॉर्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2024 में भारत और किस देश की सेना के बीच जो है पहला संयुक्त सैन्य अभ्यास, नाम क्या है सैन्य अभ्यास का? सदा तंसीक, इसका आयोजन हुआ। तो फ्रेंड्स ये जो आयोजित हुआ है ये हुआ है भारत और सऊदी अरब के बीच। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, जनवरी 2024 में भारत की पहली मुखी गर्भ निरोधक गोली सहेली की खोज करने वाले डॉक्टर नित्यानंद का 99 वर्ष की आयु में निधन हो गया। इन्हें जो है किस वर्ष पद्मश्री से सम्मानित किया गया था? तो इन्हें फ्रेंड्स 2012 में पद्मश्री से जो है सम्मानित करा गया था। नेक्स्ट है, जनवरी 2024 में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने जो है चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी के किस संस्थापक शिक्षाविद को राज्यसभा के लिए मनोनीत किया? Right answer is Satnam Singh Sandhu को। नेक्स्ट है, 69 फिल्मफेयर पुरस्कार 2024 में जो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता बने फ्रेंड्स उनका अवार्ड किसे मिला? तो ये मिला है रणबीर कपूर को इनकी मूवी एनिमल के लिए, और सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड मिला है फ्रेंड्स आलिया भट्ट को। ठीक है, 69 फिल्मफेयर अवार्ड 2024 में जो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री रही आलिया भट्ट, इनको इनकी मूवी रॉकी और रानी की प्रेम कहानी के लिए यह अवार्ड मिला।
नेक्स्ट है हमारा, अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद ने किसे सनातन शिरोमणि की उपाधि से सम्मानित किया? राइट आंसर इज़ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी 2024 में असम के किस नेशनल पार्क में दुर्लभ गोल्डन टाइगर देखा गया? तो फ्रेंड्स असम के जो है काजीरंगा नेशनल पार्क में जो है जनवरी 2024 में दुर्लभ गोल्डन टाइगर देखा गया है। वर्ष 2024 में कितने लोगों को कीर्ति चक्र प्रदान किया गया? तो कुल छह लोगों को जो है वर्ष 2024 में कीर्ति चक्र मिला। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो की क्वालिटी कंटेंट पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा और आप हमें अपना वैल्यूएबल फीडबैक दे सकते हैं कमेंट सेक्शन में, ठीक है। और वीडियो आपको कैसा लगा आपने ये भी ज़रूर बताना है। बाकी भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है और चैनल पे जो है जितनी भी वीडियोस इंपॉर्टेंट मैं आपको प्रोवाइड करवाती हूँ एकदम एग्जाम ओरिएंटेड रहती है, एकदम टॉप क्वालिटी का कंटेंट जो है आपको प्रोवाइड करवाया जाता है Current Affairs by Ravi YouTube channel पर। तो आपने चैनल को भी हमारे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके चैनल को जो है आपने अपने फ्रेंड ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है और आपने जो है वीडियो को लाइक और शेयर करना नहीं भूलना है, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे हैं जो वीडियो देख लेते हैं लेकिन उसे लाइक और शेयर नहीं करते। तो लाइक और शेयर आपने ज़रूर करना है वीडियो को, ताकि हम मोटिवेट रह सकें नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है आज का, नौवीं बार बिहार के जो मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है फ्रेंड्स, ये आपके लिए है नीतीश कुमार ने। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो ये जीता है जन्निक सिनर ने, इटली के हैं ये। ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में जो महिला एकल का टाइटल है ये जीता है अरीना सबालेंका ने और ये जो है बेलारूस की हैं। किस राज्य में भारत के सबसे बड़े इलेक्ट्रोलाइजर एंड फ्यूल सेल आधारित ग्रीन हाइड्रोजन के पायलट प्रोजेक्ट का अनावरण किया गया है? राइट आंसर इज ऋषिकेश, जो कि उत्तराखंड में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश ने अंतरिक्ष में महदा केहान टू और हत्फ वन नामक तीन उपग्रहों का जो है प्रक्षेपण किया? राइट आंसर इज ईरान ने। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, किस राज्य में जो है फ्रेंड्स ओम की आकृति वाला शिव मंदिर व आश्रम बनकर तैयार हुआ है? राइट आंसर इज राजस्थान में। तो राजस्थान में जो है ओम की आकृति वाला शिव मंदिर व आश्रम बनकर तैयार हो गया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं तो डेटा गोपनीयता दिवस जो है फ्रेंड्स ये 2024 में कब मनाया गया? ये मनाया गया है 28 जनवरी को। थीम की बात करें तो थीम इंपॉर्टेंट है, थीम थी अपना अपने डेटे पर नियंत्रण रखे, यानी कि take control of your data. Next हमारा क्वेश्चन, विश्व कुष्ठ दिवस 2024 कब मनाया गया? राइट आंसर इज 28 जनवरी को। थीम क्या थी? थीम थी कुष्ठ रोग को हराओ। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, किस राज्य में थाई पुसम महोत्सव 2024 का आयोजन किया गया? राइट आंसर इज तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन, टाटा ने भारत टाटा ने भारत की पहली प्राइवेट हेलीकॉप्टर असेंबली लाइन स्थापित करने के लिए किसके साथ समझौता किया? राइट आंसर is Airbus के साथ। तो फ्रेंड्स, टाटा ने जो है भारत की पहली प्राइवेट हेलीकॉप्टर असेंबली लाइन स्थापित करने के लिए जो है एयरबस के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। किस राज्य में जो है सांबर महोत्सव 2024 का आयोजन हुआ? तो ये आयोजन हुआ है राजस्थान के कच्छ में। Next question, table tennis tournament ATP doubles ranking में विश्व नंबर एक स्थान पर पहुँचने वाले सबसे उम्रदराज व्यक्ति बने जो, उनका क्या नाम है? उनका नाम है रोहन बोपन्ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया का जो आठवां अजूबा है फ्रेंड्स वो कौन सा मंदिर बना? तो फ्रेंड्स कंबोडिया का जो अंकोरवाट अंकोरवाट मंदिर है ये दुनिया का आठवां अजूबा बन गया। पहले दुनिया में सात अजूबे थे, लेकिन अभी दुनिया में जो है आठ अजूबे हैं। यूएन क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस 28 यानी कि कोप 28 कहाँ आयोजित किया गया? तो ये आपका आयोजित हुआ दुबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य का वर्धा वन्य जीव अभ्यारण्य जो है फ्रेंड्स ये एशियाई शेरों का दूसरा घर बनेगा? तो वर्धा वन्य जीव अभ्यारण्य जो है ये आपका है गुजरात में और ये जो है एशियाई शेरों का दूसरा घर बनेगा। नेक्स्ट है, कहाँ जो है नाइन्टी फ़र्स्ट इंटरपोल महासभा का आयोजन किया गया? तो नाइन्टी फ़र्स्ट इंटरपोल महासभा का आयोजन हुआ वियना में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज के सेशन का, तेलंगाना के जो नए मुख्यमंत्री बन गए उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है Revanth Reddy. Next question, eighty second भारतीय सड़क कांग्रेस का आयोजन किस शहर में किया गया? राइट आंसर is Gandhinagar में, जो कि गुजरात में है। बुकर पुरस्कार 2023 जो है फ्रेंड्स इससे किसे सम्मानित किया गया? तो फ्रेंड्स पॉल लिंच जो है इन्हें बुकर पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है और इन्हें जो है इनके उपन्यास प्रॉफिट सॉन्ग के लिए बुकर अवार्ड 2023 मिला है। किस राज्य ने जो है समुद्री घोल मछली को राज्य मछली का दर्जा दिया? Right answer is Gujarat. Next question, दुनिया के पहले थ्री मुद्रित मंदिर का अनावरण कहाँ किया गया? राइट आंसर is Burugupalli, जो कि तेलंगाना में है, यहाँ पे दुनिया के पहले थ्री मुद्रित मंदिर का अनावरण हुआ है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेलों की पदक तालिका में जो है फ्रेंड्स कौन सा राज्य पहले स्थान पर रहा? तो फ्रेंड्स सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल जो है 2023 में जो हुए थे, इनकी जो मेडल टैली में शीर्ष स्थान पर राज्य रहा वो आपका रहा महाराष्ट्र राज्य। नासा के मार्स रोवर को ऑपरेट करने वाली जो पहली भारतीय बन गई है उनका क्या नाम है? उनका नाम है अक्षता कृष्णमूर्ति। वर्ष 2024 में जो फ्रेंड्स कोप 29 की मेजबानी है वो कौन सा देश करेगा? Right answer is Azerbaijan. Next question है, किस राज्य में वार्षिक तीन दिवसीय तोरग्य महोत्सव जो है फ्रेंड्स इसका आयोजन किया गया है? Right answer is Arunachal Pradesh में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2023 में गूगल के टॉप 10 ट्रेंडिंग एथलीटों की लिस्ट में जो है इकलौते भारतीय क्रिकेटर कौन से हैं? Right answer is Shubman Gill. Next important question है आपका, किस देश में जो है तिरुवल्लुवर को समर्पित एक प्रतिमा का अनावरण किया गया? राइट आंसर is France देश में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, गरबा नृत्य को जो है यूनेस्को के फ्रेंड्स अमूर्त सांस्कृतिक विरासत की लिस्ट में शामिल किया गया है। ये जो है ये किस राज्य का नृत्य है? तो गरबा नृत्य आपका है गुजरात राज्य का। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ जी ने जो है किस राज्य में वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव का शुभारंभ किया? तो फ्रेंड्स इन्होंने जो है केरल राज्य में वैश्विक आयुर्वेद महोत्सव का शुभारंभ किया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो मेरा गांव मेरी धरोहर प्रोजेक्ट जो है ये किस मंत्रालय द्वारा चलाया जा रहा है? तो ये आपका चलाया जा रहा है संस्कृति मंत्रालय द्वारा। किसे sports business leader of the year 2023 से जो है सम्मानित किया गया? राइट आंसर is Jay Shah को। नेक्स्ट आज का क्वेश्चन है हमारा, नासा के मार्स रोवर को ऑपरेट करने वाली जो पहली भारतीय बन गई फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? तो उनका नाम है अक्षता कृष्णमूर्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन, चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 से जो है किसे सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड्स चिकित्सा के क्षेत्र में जो नोबेल अवार्ड है ये 2023 का दो जनों को मिला है। एक तो मिला है कैटालिन कारिको को जो कि हंगरी की हैं, दूसरा मिला है ड्रू विसमैन को जो कि अमेरिका के हैं। नेक्स्ट है गेलेफू कोकराझार रेलवे लिंक परियोजना जो है ये भारत और किस देश के बीच शुरू की गई? ये शुरू हुई है भारत और भूटान देश के बीच। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, वर्ष 2023 में अंतर्राष्ट्रीय मुख्य न्यायाधीश सम्मेलन जो है फ्रेंड्स ये कहाँ पर आयोजित किया गया है? तो ये आपका आयोजित किया गया है यूपी की कैपिटल लखनऊ में, जिसे कि नवाबों के शहर और बागों के शहर के नाम से जाना जाता है। चौदहवां हिमालय दिवस 2023 जो है फ्रेंड्स ये आपका कब मनाया गया? राइट आंसर is 9 सितंबर को। नेक्स्ट है, वर्ष 2023 में दूसरे विश्व स्थानीय उत्पादन मंच की मेजबानी जो है वो किस शहर ने की? तो ये मेजबानी करी है फ्रेंड्स नीदरलैंड्स के हेग शहर ने। नेक्स्ट है, भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ यानी कि फिक्की के जो नए अध्यक्ष बन गए उनका क्या नाम है? Right answer is Anish Shah. Next question आपका, किस भारतीय को जो है friends NASA impact planet award 2023 से सम्मानित किया गया है? Right answer is doctor Sujit Roy. इन्हें जो है friends NASA impact planet award 2023 से सम्मानित किया गया है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं। तो आसियान भारत बाजरा महोत्सव 2023 जो है फ्रेंड्स ये कहाँ पर आयोजित हुआ? तो ये आपका आयोजित हुआ इंडोनेशिया के जकार्ता में। नेक्स्ट है, यमन के हूती विद्रोहियों ने जो है तुर्की से भारत जा रही किस मालवाहक जहाज का दक्षिण लाल सागर में अपहरण कर लिया? Right answer is Galaxy Leader का। नेक्स्ट क्वेश्चन आज के सेशन का, सियाचिन में तैनात होने वाली जो भारतीय सेना की पहली महिला चिकित्सा अधिकारी बनी फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? उनका नाम है गीतिका कोल। इसी के साथ नेक्स्ट है, भारत की ग्रैंड मास्टर बनने वाली जो पहली बहन भाई की जोड़ी बनी है उनका क्या नाम है? तो भारत की ग्रैंड मास्टर बनने वाली पहली भाई बहन की जोड़ी का नाम है आर वैशाली और आर प्रज्ञानानंदा। दुनिया के जो पहले पोर्टेबल हॉस्पिटल का उद्घाटन है फ्रेंड्स की आपका किया गया है गुरुग्राम में। स्वच्छ भारत मिशन गोवर्धन बायोगैस सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया? राइट आंसर is नई दिल्ली में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, रग्बी विश्व कप 2023 का जो खिताब है फ्रेंड्स ये किस देश ने जीता है? तो रग्बी विश्व कप 2023 का टाइटल जीता है दक्षिण अफ्रीका ने। अगर बात करें इसके आयोजन स्थल की तो इसका आयोजन जो है ये फ्रांस में किया गया था। नेक्स्ट है आपका प्रसिद्ध wild life photographer of the year 2023 का जो अवार्ड है फ्रेंड्स ये किसने जीता? ये जीता है विहान तलिया विकास ने। नेक्स्ट है आपका पुरुष फीफा विश्व कप 2034 की मेजबानी जो है वो कौन सा देश करेगा? Right answer is Saudi Arab. और फ्रेंड्स 2034 में जो है इसका 25वां संस्करण आयोजित होगा, ठीक है, पुरुष फीफा विश्व कप का 2034 में, ठीक है। भारतीय नौसेना के लिए 26 राफेल विमान जो है वो किस देश से खरीदेगा? तो भारत जो है नौसेना के लिए 26 राफेल विमान खरीदेगा फ्रांस से। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, किस कंपनी ने जो है भारत की पहली सैटेलाइट आधारित गीगाबिट इंटरनेट सेवा का सफलतापूर्वक परीक्षण किया है? Right answer is Reliance Jio ने। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अर्जेंटीना के जो नए राष्ट्रपति बन गए फ्रेंड्स उनका क्या नाम है? Right answer is Javier Milei. Next है, मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री कौन बने? तो फ्रेंड्स मोहन यादव जो हैं ये मध्य प्रदेश के न्यू चीफ मिनिस्टर बन गए हैं। नेक्स्ट है, दिसंबर 2023 में जयपुर वैक्स म्यूजियम में जो है किस महापुरुष के मोम के स्टैचू का अनावरण किया गया? तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है doctor B R Ambedkar ji के मोम के स्टैचू का अनावरण हुआ है जयपुर वैक्स म्यूजियम में दिसंबर 2023 में। केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी द्वारा घोषित सांस्कृतिक परियोजना का नाम क्या है? राइट आंसर is मेरा गांव मेरी धरोहर परियोजना। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, किस देश ने जो है जुके टू वाई थ्री वाहक रॉकेट को सफलतापूर्वक जो है वो अंतरिक्ष में प्रक्षेपित किया है? तो फ्रेंड्स चीन ने जो है जुके टू वाई थ्री वाहक रॉकेट को सफलतापूर्वक अंतरिक्ष में जो है प्रक्षेपित किया है। डेकाकॉन बनने वाला जो पहला भारतीय ब्रांड बना फ्रेंड्स वो बना है आईपीएल। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, किसके द्वारा जो है अमृत प्रौद्योगिकी विकसित की गई? तो अमृत प्रौद्योगिकी विकसित की गई है आईआईटी मद्रास द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं तो international tennis hall of fame में शामिल होने वाले जो पहले एशियाई पुरुष खिलाड़ी हैं फ्रेंड्स वो कौन बन गए हैं? तो वो बन गए हैं लिएंडर पेस और विजय अमृतराज। नेक्स्ट is BCCI ने जो है किस भारतीय क्रिकेटर के सम्मान में फ्रेंड्स सात नंबर की जर्सी को रिटायर कर दिया? Right answer is Mahendra Singh Dhoni के। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस कब मनाया गया? तो ये मनाया गया है 18 दिसंबर को। Next question, Formula One race जिसका नाम है मैक्सिको सिटी ग्रैंड प्रिक्स 2023, इसका जो टाइटल है फ्रेंड्स की किसने जीता है? तो मैक्सिको सिटी ग्रैंड प्रिक्स 2023 का टाइटल जीता है मैक्स वेरस्टैपेन ने, जो कि रेडबुल के रेसर हैं और नीदरलैंड के रहने वाले हैं। नेक्स्ट है आपका संयुक्त सैन्य अभ्यास जिसका नाम है काजिन 2023, ये जो है ये किन देशों के बीच आयोजित हुआ? तो ये आपका आयोजित हुआ है कजाकिस्तान और भारत के बीच। बात करें इसके आयोजन स्थल की तो इसका आयोजन जो है फ्रेंड्स ये करा गया था कजाकिस्तान के ओटार में।
इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आज के इंपॉर्टेंट सेशन का, भारत के हंगर प्रोजेक्ट के माध्यम से जो है भूखमरी की समस्या को समाप्त करने के लिए किस देश ने 44.7 मिलियन धन आवंटित करने की घोषणा की? राइट आंसर is Norway ने। नेक्स्ट है आपका वर्ष 2023 में जो आठवीं बार प्रतिष्ठित बैलोन डी और पुरस्कार है फ्रेंड्स, वो किसने जीता है? Right answer is Lionel Messi ने, जो कि अर्जेंटीना के है। और फ्रेंड्स महिला बैलन डी और अवार्ड जो है ये जीता है इताना बोनमाटी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, विश्व की सबसे विशाल केंद्रित सौर ऊर्जा परियोजना जो है ये किस देश द्वारा हाल ही में लॉन्च की गई? तो ये लॉन्च करी गई है संयुक्त अरब अमीरात द्वारा। नेक्स्ट is, किस राज्य की लाकडोंग हल्दी को जीआई टैग मिला? तो फ्रेंड्स ये है आपकी मेघालय राज्य की। हाल ही में राजस्थान के जो नए मुख्यमंत्री के रूप में फ्रेंड्स किसे नियुक्त किया गया है? तो भजन लाल शर्मा जो है ये न्यू चीफ मिनिस्टर बन गए हैं राजस्थान के। पोलैंड के प्रधानमंत्री के रूप में किसे चुना गया? Right answer is Donald Tusk को। Next question, Padmanabha Pani life time achievement award से किसे सम्मानित किया जाएगा? Right answer is Javed Akhtar, इन्हें जो है Padmanabha Pani life time achievement award से सम्मानित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, तो किस राज्य में जो है सेंट्रल ट्राइबल यूनिवर्सिटी बनाने का विधेयक संसद ने पास कर दिया है? तो फ्रेंड्स संसद ने जो है तेलंगाना राज्य में सेंट्रल ट्राइबल यूनिवर्सिटी बनाने का विधेयक संसद में पास कर दिया है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर जिसका नाम क्या है, सर्ववेद महामंदिर, इसका उद्घाटन कहाँ किया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दुनिया के सबसे बड़े मेडिटेशन सेंटर का उद्घाटन करा है वाराणसी में। नाम आपको याद रखना है, सर्ववेद महामंदिर है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, किसने नई दिल्ली में आसियान भारत बाजरा महोत्सव का उद्घाटन किया? तो फ्रेंड्स अर्जुन मुंडा जो कि हमारे ट्राइबल अफेयर्स मिनिस्टर हैं, इन्होंने नई दिल्ली में जो है आसियान भारत बाजरा महोत्सव का उद्घाटन करा है। नेक्स्ट है United World Wrestling Rising Star of the Year 2023 के रूप में किसे नामित किया गया? राइट आंसर is अंतिम पंघाल को। नेक्स्ट है आईपीएल टीम मुंबई इंडियंस ने अपना नया कप्तान जो है वो किसे नियुक्त किया है? Right answer is Hardik Pandya को। नेक्स्ट इज पहली बार खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो फ्रेंड्स पहली बार खेलो इंडिया पैरा गेम्स 2023 का आयोजन किया गया था नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, कोची की जल आधुनिकीकरण परियोजना के लिए जो है किस वित्तीय संस्थान ने 170 मिलियन डॉलर ऋण की मंजूरी दी है? तो फ्रेंड्स एशियाई विकास बैंक जो है इन्होंने कोची की जल आधुनिकीकरण परियोजना के लिए जो है 170 मिलियन डॉलर ऋण की मंजूरी दी है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, हॉर्नबिल महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? तो हॉर्नबिल महोत्सव मनाया जाता है नागालैंड में। भारत का जो सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व है फ्रेंड्स वो कहाँ बनाया जा रहा है? तो भारत का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व बनाया जा रहा है मध्य प्रदेश के दमोह में।
नेक्स्ट क्वेश्चन आज के सेशन का, तो केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर ने जो है किस शहर में खेल विज्ञान केंद्र का उद्घाटन किया? राइट आंसर is Udupi में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोप 28 में किस आईआईटी ने प्रतिष्ठित ग्रीन यूनिवर्सिटी अवार्ड जीता? Right answer is IIT Mandi. तो आईआईटी मंडी ने जो है कोप 28 में फ्रेंड्स ग्रीन यूनिवर्सिटी अवार्ड जीता है। वहीं बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो छत्तीसगढ़ के जो नए मुख्यमंत्री बन गए हैं उनका क्या नाम है? विष्णुदेव साय। नेक्स्ट है, किस राज्य ने the best sustainable wild life tourism state award जीता? तो ये आपका जीता है मध्य प्रदेश राज्य ने। फ्रेंड्स आपको जो भी क्वेश्चन मैं प्रोवाइड करवा रही हूँ वो एकदम अप टू डेट है। 22 फरवरी 2024 तक की ये जो है एकदम अपडेटेड लिस्ट है और आपने वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर देना है, क्योंकि आपका लाइक और शेयर है जो हमें मोटिवेट करेगा नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपके लिए बनाने के लिए। और फ्रेंड्स मैं जो है Current Affairs By Ravi channel पे एग्जाम ओरिएंटेड जो है कंटेंट आपको प्रोवाइड करवाऊंगी हर एग्जाम से रिलेटेड, जैसे कि अभी एसएससी रेलवे का एग्जाम होगा उससे रिलेटेड भी हम जो है डिस्कस करेंगे जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रहेंगे, ठीक है। तो आपने चैनल के साथ जुड़ जाना है। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यहाँ पे जो है अब आपको एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट जो है प्रोवाइड करवाया जाएगा। जो जो एग्जाम आता रहता है उस एग्जाम से रिलेटेड हम जो है कंटेंट डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है, अपने फ्रेंड ग्रुप में भी चैनल को शेयर ज़रूर करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ जाते हैं, तो किस पूर्व क्रिकेटर को जो है जम्मू कश्मीर के लिए युवा मतदाता जागरूकता राजदूत नियुक्त किया गया? तो इनका नाम है सुरेश रैना। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र सरकार ने जो है आयुष्मान भारत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्रों का नाम बदलकर नया नाम क्या कर दिया? Right answer is Ayushman Arogya Mandir. Next question आपका, फॉर्मूला वन रेस जिसका नाम है अबू धाबी ग्रैंड प्रिक्स 2023, इसका जो खिताब है फ्रेंड्स वो किसने जीता है? तो इसका टाइटल जीता है मैक्स वेरस्टैपेन ने, जो कि रेडबुल के रेसर हैं, नीदरलैंड के रहने वाले हैं। Project lion at the rate two zero four seven के तहत किस वन्यजीव अभ्यारण्य में एशियाई शेरों का जो है दूसरा घर बनाने का प्रस्ताव पेश किया गया है? तो ये है आपका वर्धा वन्यजीव अभ्यारण्य, जो कि किस राज्य में है? गुजरात में। नेक्स्ट है पुरुष टेनिस प्रतियोगिता जिसका नाम है डेविस कप 2023, इसका टाइटल किसने जीता? इसका टाइटल जीता है फ्रेंड्स इटली ने। नेक्स्ट इज किस देश में जो है क्राकाटोआ ज्वालामुखी फटा है? तो क्राकाटोआ ज्वालामुखी फटा है इंडोनेशिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्जेंटीना के जो नए राष्ट्रपति बने फ्रेंड्स वो कौन बने हैं? Right answer is Javier Milei. Next question आज के इंपॉर्टेंट सेशन का, भारतीय रेलवे ने जो है रेल पटरियों पर हाथियों से होने वाली दुर्घटनाओं को रोकने के लिए कौन सी तकनीक पेश की? Right answer is Gajraj Suraksha. Next question है, केंद्र सरकार ने सीआरपीएफ के महानिदेशक यानी कि डीजी का जो अतिरिक्त प्रभार है वो किसे सौंपा है? तो फ्रेंड्स केंद्र सरकार ने सीआरपीएफ के डीजी का अतिरिक्त प्रभार सौंपा है अनीश दयाल सिंह को। मैरियम वेबस्टर डिक्शनरी का जो word of the year for 2023 है वो किस शब्द को चुना गया है? तो वो चुना गया है ऑथेंटिक शब्द को।
नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, हाल ही में एंड्री राजोएलिना को जो है किस देश के राष्ट्रपति के रूप में फिर से चुना गया? तो फ्रेंड्स इन्हें जो है मेडागास्कर के राष्ट्रपति के रूप में फिर से चुना गया है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, लाल ग्रह दिवस कब मनाया गया? तो ये आपका मनाया गया है 28 नवंबर 2023 को। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य के पर्यटन मिशन को जो है यूएनडब्ल्यूटीओ से वैश्विक मान्यता मिली? तो ये है आपका केरल राज्य का पर्यटन मिशन। नेक्स्ट क्वेश्चन आज के सेशन का, समलैंगिक विवाह को रजिस्टर्ड करने वाला पह-, पहला दक्षिण एशियाई देश कौन सा बना? तो ये बना है Nepal. Next is global remote work index 2023 में जो है फ्रेंड्स 108 देशों की सूची में भारत का क्या स्थान रहा? तो भारत इसमें रहा सिक्सटी फोर्थ रैंक पे। इस रैंकिंग में अगर हम टॉप तीन कंट्रीज की बात करें तो नंबर वन पे आपका है डेनमार्क, नंबर टू पे है नीदरलैंड, नंबर थ्री पे है जर्मनी। और जो friends global remote work index है ये आपका जारी किया गया है नॉर्डलेयर द्वारा। नेक्स्ट है इस 2023 में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की जो छठी सभा थी फ्रेंड्स ये कहाँ आयोजित की जाएगी? ये आयोजित की गई थी नई दिल्ली में। वीरता पुरस्कार पाने वाली भारतीय वायुसेना की जो पहली महिला अधिकारी बन गई है फ्रेंड्स उनका नाम है दीपिका मिश्रा। नेक्स्ट है आपका यूट्यूब पर दुनिया का सबसे ज्यादा देखा जाने वाला लाइव स्ट्रीम वीडियो कौन सा बना? तो ये बना है चंद्रयान थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, ब्राजील के जो थर्टी नाइन्थ राष्ट्रपति के रूप में फ्रेंड्स शपथ ली है जिन्होंने, उनका क्या नाम है? तो लूला डा सिल्वा जो है इन्होंने ब्राजील के थर्टी नाइन्थ नंबर के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है। भारत के जो फ्रेंड्स सेवेंटी एट नंबर के ग्रैंड मास्टर बन गए हैं उनका नाम है कौस्तव चटर्जी। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, पहला अंतर्राष्ट्रीय समुद्र तट महोत्सव कहाँ आयोजित हुआ? तो ये आयोजित हुआ केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने किस देश को जो है मंगदेशु हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट सौंपा है? भारत ने जो है फ्रेंड्स भूटान को मंगदेशु हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट सौंपा है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन आज के इंपॉर्टेंट सेशन का, तो भारत सरकार और एशियाई विकास बैंक यानी कि एडीबी ने जो है फ्रेंड्स किस राज्य में शहरी सेवाओं में सुधार के लिए 125 मिलियन डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर करे? तो भारत सरकार ने जो है और एशियाई विकास बैंक ने जो है फ्रेंड्स तमिलनाडु राज्य में शहरी सेवाओं में सुधार के लिए 125 मिलियन डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर करे हैं। नेक्स्ट है आपका भारत का जो दूसरा सबसे लंबा केबल स्थित आठ लेन जुआरी ब्रिज बना है ये किस राज्य में खुला है? ये आपका खुला है गोवा में। इंटरपोल ने मानव तस्करी के विरुद्ध जो है कौन सा अभियान चलाया है? तो इंटरपोल ने मानव तस्करी के विरुद्ध चलाया है operation storm makers two. Next है आपका चर्चा में रहे ग्रीन वॉइस 2050 प्रोजेक्ट का संबंध किससे है? तो इसका संबंध है आईएमओ से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की जो सबसे तेज सौर इलेक्ट्रिक नाव का अनावरण है ये किया गया है, इसका क्या नाम है? तो फ्रेंड्स ये भारत की सबसे तेज सौर इलेक्ट्रिक नाव है और इसका नाम है बाराकुडा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? Right answer is Daniel Barenboim और अली अबू अवाद जो है इन्हें इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है आपका, देश की पहली छह लेन वाली स्टील स्लैग आधारित सड़क का निर्माण कहाँ किया गया? राइट आंसर is सूरत में। अंडर 19 एशिया कप 2023 जो है फ्रेंड्स की किसने जीता है? तो ये जीता है बांग्लादेश ने। Next question, Vijay Hazare trophy 2023 किसने जीती? राइट आंसर is Haryana राज्य ने। नेक्स्ट है, आठवां ब्रह्मपुत्र वैली फिल्म फेस्टिवल कहाँ शुरू हुआ? तो फ्रेंड्स ये शुरू हुआ है गुवाहाटी में। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, किस राज्य सरकार ने राज्य के सभी जिलों में पीएम कॉलेज ऑफ एक्सीलेंस स्थापित करने की घोषणा की? तो ये घोषणा करी है मध्य प्रदेश राज्य ने। आईपीएल के इतिहास के सबसे महंगे खिलाड़ी जो हैं वो कौन बने? वो बने हैं मिशेल स्टोक जो कि ऑस्ट्रेलिया के हैं। किसे रॉयल सोसाइटी ऑफ केमिस्ट्री पुरस्कार मिलेगा? Right answer is Savita Lourdes को। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, किस देश के महान फुटबॉलर पेले का जो है फ्रेंड्स 82 वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो ये थे ब्राजील के महान फुटबॉलर, नाम है इनका पेले और इनका जो है 82 इयर्स की आयु में निधन हो गया है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन, किस राज्य की विधानसभा में लोकायुक्त विधेयक पारित किया गया? राइट आंसर is Maharashtra में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अटल स्मारक कहाँ बनाया जाएगा? तो अटल स्मारक बनाया जाएगा मध्य प्रदेश के ग्वालियर में। नेक्स्ट है आपका केंद्रीय सतर्कता आयुक्त जो है कौन बने हैं? तो प्रवीण कुमार श्रीवास्तव जो है ये हमारे न्यू केंद्रीय सतर्कता आयुक्त बने हैं। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन, किस राज्य का धर्मधाम भारत पहला पूर्ण पुस्तकालय निर्वाचन क्षेत्र बना है? राइट आंसर is Kerala का। नेक्स्ट है, भारतीय सेना ने किस शहर में सैनिकों के लिए पहली बार जो है थ्री डी प्रिंटेड घर सौंपे? तो भारतीय सेना ने जो है फ्रेंड्स अहमदाबाद में सैनिकों के लिए पहली बार थ्री डी प्रिंटेड घर सौंपे हैं। हाल ही में सबसे बड़ा ओपन एयर थिएटर प्रदर्शन धनु यात्रा कहाँ शुरू हुआ? तो ये आपका शुरू हुआ ओडिशा में। नेक्स्ट आपका हाल ही में क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने किस फुटबॉल क्लब के साथ करार किया? Right answer is Al Nassr football club के साथ। तो ये थे हमारे 505 most important question last nine month से जुड़े। उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे लगे होंगे और आपको अच्छे से आपका क्विक रिवीजन हो गया होगा। अब आपसे टू क्वेश्चन का टेस्ट ले लेती हूँ, जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में देना है कंप्लीट वीडियो देखने के बाद। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन टेस्ट का है, बिहार विधानसभा के जो नए अध्यक्ष बने फ्रेंड्स वो कौन बने हैं? आपने मुझे जो है आंसर कमेंट सेक्शन में बताना है। विश्व कैंसर दिवस 2024 कब मनाया गया? ये भी आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है और इसी के साथ आपने मुझे विश्व कैंसर दिवस 2024 की थीम भी बतानी है। तो ये था आज का हमारा important session last nine months के Current Affairs से जुड़ा हुआ। और आप जो है हमारी ई बुक्स बाई कर सकते हैं हमारी वेबसाइट से। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगे, आप ज़रूर चेकआउट कर लेना इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स, और आप हमारा जो है ऐप भी ज़रूर डाउनलोड कर लेना, Ravi Study IQ GK के नाम से है। तो अब आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। Thank you so much for watching this video and wish you all the very very best for your upcoming exams.